चलो बच्चों तो स्टार्ट करते हैं अपना अगला crash course सीरीज का चैप्टर है metallurgy. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है सीधा सीधा, ठीक है। बहुत ध्यान से समझना चीजों को। यहाँ पर metallurgy के बारे में अगर हम बात करें तो पहले बेसिक डेफिनेशन की metallurgy एक्चुअल में होता क्या है, तो इसकी डेफिनेशन मैं लिख रहा हूं। The scientific, the scientific and technological method used to extract metal from its ore is called metallurgy. मतलब क्या है, ये साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल मेथड है ore से मेटल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, इसको हम क्या बोलते हैं, metallurgy. ठीक है, सीधी सी बात है। अब यहां पर दो पॉइंट आते हैं कि ore क्या होती है और minerals क्या होते हैं, तो इसके बारे में अपन बात कर रहे हैं। ठीक है, तो यहां पर अपन दो डेफिनेशन लिखेंगे, minerals और ओर्स। तो पहले मैं minerals के बारे में बता रहा हूं ये क्या होते हैं। ठीक, minerals क्या होते हैं, हम ऐसा लिखेंगे, the naturally occurring, the naturally occurring substances of a metal in earth crust या अर्थ सरफेस भी बोल सकते हो, है ना। नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस हैं किसके, मेटल के, अर्थ क्रस्ट में, उसको क्या बोलते हैं अपन, minerals बोलते हैं। अब ओर्स क्या होती हैं, ओर्स के बारे में लिखेंगे, the minerals, the minerals from which metal is extracted economically and conveniently, है ना। तो ऐसे मिनरल जिससे मेटल को एक्सट्रैक्ट किया जाता है इकोनॉमिकली या कन्वीनियंटली, उसको हम क्या बोलते हैं, ओर्स। जैसे अगर मैं एग्जांपल से आपको समझाऊं, मेरे पास क्या है, एक है A L two O three dot two H two O, इसको हम बोलते हैं बॉक्साइट। क्या बोलते हैं, बॉक्साइट। और एल्यूमिनियम का एक और मिनरल है A L two O three dot two S I O two dot two H two O, इसको बोलते हैं क्ले।
ये दोनों ही मिनरल हैं, लेकिन बॉक्साइट से एल्यूमिनियम का एक्सट्रैक्शन किया जाता है, इसलिए बॉक्साइट ore है। मतलब अगर मैं बात करूँ तो ये दोनों क्या हैं, ये दोनों एल्यूमिनियम के लिए हम minerals बोल सकते हैं, लेकिन इससे एक्सट्रैक्शन होता है इसलिए सिर्फ इसको क्या बोलेंगे, ore. तो मैं यहां पर एक लाइन ये लिख सकता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, कि all ores are minerals but all minerals are not ores. मतलब सभी ore मिनरल होते हैं लेकिन सभी मिनरल ore नहीं होते। देखो सभी ore मिनरल तो हैं लेकिन सभी मिनरल ore नहीं है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है कि metallurgy क्या होता है। अब हम आपसे बात कर लेते हैं कि क्या प्रोसेस है। आपने बोला ना साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल मेथड है तो कुछ प्रोसेस होती होगी, तो हम उसके बारे में लिख रहे हैं। तो लिखेंगे metallurgy इन्वॉल्व्स फॉलोइंग स्टेप्स। कुछ स्टेप फॉलो करने होते हैं ore से मेटल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। जैसे पहला पॉइंट है crushing and grinding, crushing and grinding of the ore, जिसको हम बोलते हैं पल्वराइजेशन। मतलब सबसे पहले आपके पास ore आई तो आपको क्या करना है, उसको पाउडर्ड फॉर्म में ले जाना है, ठीक है, मतलब उसको क्रश और ग्राइंड करना है। अब ये कैसा होता है, एक मशीन होती है, एक तरफ से ore डालो और इस तरफ से पाउडर्ड ore निकलती है। ऐसी मशीन नहीं होती कि एक तरफ से आलू डालो सोना निकलता है, आलू डालोगे तो आलू की चटनी निकलेगी। मतलब एक तरीके से क्या है, जैसे अपने पास गेहूँ होता है उसको अपन मशीन में डालते हैं तो आटा निकलता है, इसी टाइप की यहाँ पर मिल्स होती हैं। इन मिल्स को बोलते हैं जिससे क्रशिंग और ग्राइंडिंग होती है, जॉ मिल या स्टैम्प मिल, जॉ मिल और स्टैम्प मिल, जिससे जो हमारी सॉलिड ore होती है वो पाउडर्ड ore में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। सेकंड है ये crushing and grinding by jaw mill and stamp mill, ये लिख लेना। सेकंड है concentration of the ore, concentration of the ore, मतलब जो ore है वो अपने साथ इंप्योरिटी भी लाता है, जिसको हम गैंग बोलते हैं, ठीक है। तो ore सिर्फ ore नहीं होती, उसके साथ इंप्योरिटी भी होती है। तो कॉन्सेंट्रेशन में हम क्या करते हैं, काफी हद तक ये ट्राई करते हैं कि इंप्योरिटीज बहुत सारी हट जाएं। सारी यहाँ नहीं हटती हैं लेकिन मैक्सिमम इंप्योरिटी हट जाती है by concentration of the ore. इसको हम डिटेल में डिस्कस भी करेंगे। थर्ड पॉइंट है, अपने पास कॉन्सेंट्रेटेड ore आ गई, मतलब लेस इंप्योर। पहले बहुत ज्यादा इंप्योर थी, कॉन्सेंट्रेशन कराने के बाद इंप्योरिटी कम हो गई, अब लेस इंप्योर है, लेकिन इंप्योर अभी भी है थोड़ी बहुत, है ना। उसका हम क्या कराते हैं, आइसोलेशन।
Isolation of metal from ore. तो जो अपने पास ore है उसमें से हम मेटल को बाहर निकालते हैं, ठीक। और लास्ट में हम क्या कराते हैं, कुछ इंप्योरिटी जो यहाँ दूर नहीं हुई थी उसको दूर करने के लिए purification यूज करते हैं, purification ऑफ मेटल। तो हमें क्या करना है, इन तीन पॉइंट को डिटेल में डिस्कस करना है। किस किस को? कॉन्सेंट्रेशन को, आइसोलेशन को और purification को। तो पहले आप ये सारे स्टेप अच्छे से नोट कर लो और इसको एक बार देख लो, फिर वापस आओ तो अपन स्टार्ट कर रहे होंगे ये concentration of the ore. Crushing grinding तो सीधा सीधा सा है, ore को आपको क्या करना है, पाउडर्ड फॉर्म में ले जाना है सॉलिड ore को। उसके बाद कहानी यहां से शुरू होती है, ठीक है, नोट करो इसको। चलो तो आगे बढ़ते हैं और डिस्कस कर लेते हैं हमारे अगले मेथड्स जो हैं सारे के सारे। जैसे हमने, आ, अभी जो प्रोसेसेस लिखी कि एक साइंटिफिक मेथड होता है, चार अपन ने पॉइंट लिखे, तो उसमें से पहला वाला पॉइंट तो ठीक है, इसमें हम क्रशिंग ग्राइंडिंग करेंगे, मतलब पल्वराइजेशन तो हमेशा करना ही है आपको, है ना, पल्वराइजेशन, और ये जॉमिल या स्टाम मिल से होता है, तो ये तो कहानी खत्म हो गई है। अब चलना हमें कॉन्सेंट्रेशन पर, तो सेकंड पॉइंट अपन डिस्कस करने जा रहे हैं, कॉन्सेंट्रेशन और ड्रेसिंग भी बोलते हैं इसको, और बेनिफेक्शन भी बोलते हैं। क्या प्रोसेस होती है इसके बारे में देखेंगे। कॉन्सेंट्रेशन, ड्रेसिंग और बेनिफेक्शन, क्या प्रोसेस है इसके बारे में लिखो। The removal of, the removal of impurities, the removal of impurities from ore, और किस टाइप की इंप्योरिटी, सैंड क्ले वगैरह, ठीक है, सैंड क्ले ईटीसी। तो removal of impurity from ore, मतलब ore से इंप्योरिटी हटाना, इसको क्या बोलते हैं अपन, कॉन्सेंट्रेशन। अलग अलग मेथड होते हैं इसके। पहला है gravityseparation, gravityseparation. Second is magneticseparation, magneticseparation. Third is frothfloatation, frothfloatation, and fourth is leaching. तो एक एक करके इनको हम डिस्कस करेंगे। एक दो तीन ये physical मेथड है, leaching केमिकल मेथड है, ठीक है। अब इनमें से सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं नंबर वन, ठीक है, यहां वन कर लो। नंबर वन gravityseparation, जिसको हम हाइड्रोलिक वॉशिंग या लेविगेशन भी बोलते हैं। तो gravityseparation जीएस और हाइड्रोलिक वॉशिंग, हाइड्रोलिक वॉशिंग और लेविगेशन, लेविगेशन, ठीक है। अब हर एक मेथड का अपना अपना कुछ प्रिंसिपल होता है। तो ये किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है? ये बेस्ड है ore और गैंग। देखो सीधी सी बात है, ore में सिर्फ ore पार्टिकल नहीं होते, उसके साथ में इंप्योरिटीज भी होती हैं। तो ore प्लस गैंग, इस पूरे को अपन ore बोलें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ore प्लस गैंग पार्टिकल हैं जिसमें से ore और गैंग पार्टिकल की स्पेसिफिक ग्रेविटी अलग-अलग होती है, डेंसिटी अलग-अलग होती है। जो लाइटर गैंग पार्टिकल हैं वो अलग किए जाते हैं हैवियर ore पार्टिकल से, ठीक है। तो पहली बात तो अपन इसमें पहला पॉइंट ये लिख रहे हैं कि it is based on, it is based on different specific, different specific gravities of ore and gangue particles. Gangue का मतलब इंप्योरिटी, ठीक है। ore एंड गैंग पार्टिकल्स की, आ, स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है, डिफरेंट होती है। ये हैवियर होते हैं, ये लाइटर होते हैं, ठीक। करते क्या है इसमें, point number two, an upward stream of, an upward stream of running water, of running water is used to wash the ore. The lighter gangue particles, lighter gangue particles are washed away and heavier ore particles are left behind. ठीक, मतलब जो हैवियर ore पार्टिकल हैं वो वहीं रुक जाते हैं और लाइटर गैंग पार्टिकल अलग हो लेते हैं। और ये प्रोसेस कहाँ यूज की जाती है? Use for the concentration of, use for the concentration of Fe2O3, जिसको बोलते हैं हेमेटाइट। हेमेटाइट में भी यूज करते हैं और कैसीटराइट SnO2 में भी यूज करते हैं इसको। एक ध्यान रखना, Fe2O3 में इसको यूज करते हैं। होता क्या है एक्चुअल में, अगर थोड़ा सा और समझाऊं मैं आपको, जैसे सपोज मेरे पास क्या है, ये एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, समझना थोड़ा सा। ये एक प्लेटफॉर्म है, ठीक। अपन क्या कर रहे हैं, इधर से रनिंग वाटर डाल रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से अपन इधर से पानी आ रहा है और ऊपर से ore पार्टिकल डाल रहे हैं, ore प्लस गैंग जो है वो ऊपर से डाल रहे हैं, पाउडर्ड ore ऐसा बोलो तो पाउडर्ड ore ऊपर से डाल रहे हैं और इधर से पानी आ रहा है। तो हो क्या रहा है, जैसे ही पानी में जब ये ore जो पाउडर्ड ore है वो भीगेगी तो जो लाइटर पार्टिकल है वो ऊपर आएँगे और बाहर की तरफ चले जाएँगे और हैवियर पार्टिकल यहाँ नीचे रुक जाएँगे, समझ रहे हो, मतलब ore पार्टिकल यहाँ नीचे रुक जाएँगे और जो लाइटर पार्टिकल है वो बाहर निकल जाएँगे। इस तरीके से होता है ये, है ना। तो ये कहानी है gravityseparation मेथड की। नोट करो इसको, फिर magneticseparation स्टार्ट करते हैं। सेकेंड मेथड पर चलते हैं, magneticseparation मेथड। क्या प्रिंसिपल होता है उसके बारे में लिखेंगे। पहला पॉइंट ये है, it is based on, it is based on different magnetic, different magnetic properties of ore and gangue particles, ore and gangue particles. तो अलग-अलग मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होती है, मतलब या तो ore मैग्नेटिक नेचर का होगा या गैंग मैग्नेटिक नेचर की होगी, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट में हम ये लिखेंगे आइदर ore और gangue particles are magnetic in nature, are magnetic in nature. या तो ore पार्टिकल या गैंग पार्टिकल, दो में से कोई एक मैग्नेटिक नेचर का होगा, ठीक है। अब इसमें क्या है, क्या होता है उसको समझने के लिए अपन एक डायग्राम बनाएँगे। तो मैं आपके सामने डायग्राम बना रहा हूं, ध्यान से देखना। मेरे पास दो इसमें रोलर हैं, एक है मैग्नेटिक रोलर, ठीक है, और एक है नॉन मैग्नेटिक रोलर, ठीक। दो अपने पास रोलर हैं और ये जुड़े हुए हैं बेल्ट से। बेल्ट आपने देखा होगा, ब्लैक कलर का बेल्ट होता है जो कन्वेयर बेल्ट बोलते हैं उसको, है ना। तो इसको मैं थोड़ा सा अच्छा बना देता हूं डायग्राम ताकि समझ में आ जाए क्लियर। कुछ ऐसा है ये, ठीक है, ध्यान से देखते जाना। तो मेरे पास दो रोलर हैं इसमें और ऐसा एक ये है और एक ये है। ये है नॉन मैग्नेटिक और ये होता है मैग्नेटिक रोलर, ठीक है, और इसको बोलते हैं कन्वेयर बेल्ट। ब्लैक कलर का बेल्ट आप लोगों ने देखा होगा मशीन में जो चढ़ा होता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा ऐसा कर दो ताकि बेल्ट लगे कि पूरा चढ़ा हुआ है ना, ऐसा ऐसा ये चढ़ा दो इधर से, ये आया, ये, ठीक। अब क्या करते हैं, यहां से हम पाउडर्ड ore को डालते हैं, ठीक है, और ये बेल्ट इस तरफ इस डायरेक्शन में ऐसे मूव कर रहा है, मतलब रोलर ऐसे घूम रहे हैं। यहां पर दो कंटेनर लगा दिए, ठीक है, ऐसे होता क्या है, जैसे ही इसमें हम पाउडर्ड ore को डालते हैं, किसको डालते हैं, पाउडर्ड ore को डालते हैं, तो एक्चुअल में पाउडर्ड ore में ore तो होता ही है, साथ में क्या होती है, इंप्योरिटी भी होती है, ठीक है, ore भी होता है और इंप्योरिटी भी होती है, दोनों चीजें हैं, ठीक। तो होता क्या है, जैसे ही ये यहां पर बेल्ट पर से चलती है पाउडर्ड ore, जैसे ही ये मैग्नेटिक रोलर की तरफ आगे बढ़ रही है, तो अब क्या होता है, जो नॉन मैग्नेटिक नेचर का है वो दूर की तरफ फेंक जाएगा, रोलर घूम रहा है तेज, ठीक है, तो जो नॉन मैग्नेटिक नेचर का है वो दूर की तरफ फेंक जाएगा। तो मैं ये बोल देता हूं कि ये जो ब्लू वाले पार्टिकल हैं ये नॉन मैग्नेटिक नेचर के हैं, ठीक है, मैंने ऐसा मान लिया। तो ब्लू वाले पार्टिकल क्या हैं, नॉन मैग्नेटिक नेचर के हैं, तो ये ब्लू वाले पार्टिकल कहां जाएंगे, नॉन मैग्नेटिक। तो ये क्या आ गए, नॉन मैग्नेटिक पार्टिकल्स। अब मुझे ये नहीं पता कि नॉन मैग्नेटिक और है कि गैंग है, दो में से कोई भी नॉन मैग्नेटिक और कोई भी मैग्नेटिक होगा। तो मैंने ब्लू वाले नॉन मैग्नेटिक मान लिए, और ये जो ब्लैक वाले हैं ये मैग्नेटिक रोलर हैं, तो ये इससे चिपक कर यहां इस तरफ इधर झड़ जाएंगे, ठीक है, यहां इकट्ठा कर लेंगे इनको। तो ये कौन से वाले पार्टिकल आ गए अपने पास, मैग्नेटिक पार्टिकल्स आए। कौन से मैग्नेटिक पार्टिकल्स। अब जो भी हमारा काम का है उसको उठा लेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, अगली प्रोसेस पे चलेंगे, सीधी सी कहानी है। तो फिर से समझ लो पूरा क्या है, दो रोलर लगे हैं, एक नॉन मैग्नेटिक नेचर का रोलर है, एक मैग्नेटिक रोलर है, ये कन्वेयर बेल्ट लगा हुआ है ब्लैक वाला, इस तरफ जा रहा है ये बेल्ट, मतलब ऐसे घूम रहा है ये चक्का, ठीक। इधर से हमने क्या करा, पाउडर्ड ore डाल दी, ठीक है, ये इसको क्या बोलेंगे हम, पाउडर्ड ore.
तो पाउडर्ड ore का मतलब क्या होता है? ore प्लस गैंग एक तरीके से, ठीक है। तो ore प्लस गैंग दोनों में से कोई मैग्नेटिक और कोई नॉन मैग्नेटिक नेचर का होगा। तो मैंने ब्लू वाले नॉन मैग्नेटिक पार्टिकल मान लिए और ब्लैक वाले मैग्नेटिक पार्टिकल मान लिए। ब्लू वाले नॉन मैग्नेटिक हैं इसलिए बेल्ट घूम रहा है तेज, तो वो दूर की तरफ फेंक जाएँगे, वहाँ इकट्ठा कर लेंगे। अगर ये काम का है तो ये ले जाएँगे, और मैग्नेटिक काम का है तो मैग्नेटिक वाले पार्टिकल्स अपन ले चलेंगे, ठीक है, आगे और प्रोसेस के लिए। तो ये कहानी है। अब ये कहाँ पर यूज किया जाता है, मैं यहीं पे लिख देता हूं तीसरा पॉइंट बना के, used for the concentration of first cassiterite, और कैसीटराइट में जो इंप्योरिटी होती है वो होती है वोल्फ्रेमाइट। वोल्फ्रेमाइट, कैसीटराइट होता है नॉन मैग्नेटिक ore, और वोल्फ्रेमाइट होता है मैग्नेटिक इंप्योरिटी, ठीक है। तो कैसीटराइट क्या होता है? नॉन मैग्नेटिक ore, और ये मैग्नेटिक इंप्योरिटी। दोनों का फॉर्मूला क्या होता है? कैसीटराइट का फॉर्मूला होता है एस एन ओ टू और वोल्फ्रेमाइट होता है F E W O four, ठीक है। इसी तरीके से एक और आप चाहो तो याद रखना, याद कर सकते हो, बाकी ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है। सेकंड लिख देता हूं, rutile plus chlorapatite. Chlorapatite, chlorapatite क्या होता है? Three times C A three P O four whole twice dot C A C L two, ठीक। और रुटाइल क्या होता है? T I O two. अब यहां पर जो रुटाइल है वो मैग्नेटिक ore होती है, क्या है ये? मैग्नेटिक ore. और क्लोरअपटाइट क्या होता है? Non magnetic impurity, non magnetic impurity होती है ये, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक ore और ये नॉन मैग्नेटिक इंप्योरिटी होती है, ठीक। तो ये कहानी है पूरा magneticseparation मेथड की। अच्छे से डायग्राम ध्यान से देख लो जरा क्या क्या हो रहा है, और ये जरूर ध्यान रखना पहला वाला, ठीक, नोट कर लो इसे। चलो तो आगे बढ़ते हैं। थर्ड मेथड है हमारा frothfloatation मेथड। देखना ध्यान से जरा, frothfloatation मेथड में क्या होता है, किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है। पहला पॉइंट हम लिखेंगे number one, it is based on, it is based on different wetting property of ore and gangue particles, ore and gangue particles. Ore particle और गैंग पार्टिकल की अलग-अलग वेटिंग प्रॉपर्टी पर बेस्ड है। ore पार्टिकल ऑयल में वेट होते हैं और गैंग पार्टिकल वाटर में वेट होते हैं, ठीक है। तो यही मैं लिख रहा हूं सेकंड पॉइंट में, ore particles, ore particles are wet by oils and Gangue particles by water. Actual में होता क्या है, हम क्या करते हैं, जो पाउडर्ड ore है उसका वाटर के साथ हम क्या बना लेते हैं, एक सस्पेंशन बना देते हैं, ठीक है, जिसको अपन पल्प ऑफ ore बोलते हैं। तो पल्प ऑफ ore प्लस उसमें हम क्या करते हैं, ऑयल मिला देते हैं और एयर पास करा देते हैं। और एक अपने पास क्या होता है, मिक्सचर होता है, मतलब, अ, एक तरीके से क्या है, पैडल होता है। तो पैडल को घुमाते हैं तो मिक्सचर घूमता है तो फ्रथ ऊपर आता है। जैसे लस्सी आप बनाते हो, जो फुरकनी होती है ना, उसको घुमाते हैं तो फ्रथ ऊपर आता है, वही वाली बात है यहाँ पर। तो थर्ड पॉइंट में मैं क्या लिख रहा हूँ, ध्यान से लिखना, collectors and froth stabilisers are added. Collector और फ्रथ स्टेबलाइजर मिलाते हैं। फ्रथ स्टेबलाइजर तो फ्रथ को स्टेबलाइज करता है, जैसे क्रीसॉल, एनिलिन वगैरह। और कलेक्टर्स जो होते हैं वो नॉन वेटेबिलिटी को बढ़ाता है, मतलब वाटर में नॉन वेटेबिलिटी को बढ़ाता है, मींस वो ऑयल में वेट कर देता है। कलेक्टर्स क्या होते हैं उसको लिख लो आप। कलेक्टर्स हैं अपने पास pine oil, fatty acids and xanthates, ये कलेक्टर होते हैं, ठीक है। और फ्रथ स्टेबलाइजर क्या होते हैं, ये नाम ध्यान रखना, बिल्कुल सीधे सीधे एग्जाम में सीधे पूछ लेंगे तो लिख देना, मतलब गोला मार देना सीधा। फ्रथ स्टेबलाइजर जो होते हैं वो क्या होते हैं, क्रीसॉल एंड एनिलिन। ये क्या करते हैं, नॉन वेटेबिलिटी को बढ़ाते हैं वाटर में, और ये क्या करते हैं, फ्रथ को स्टेबलाइज करते हैं। अब ये प्रोसेस पूरी कहां पर होती है, ये सारे पॉइंट अपन डायग्राम से समझ लो, ये सारे पॉइंट किस तरीके से अपन समझाएंगे, ध्यान से देखना जरा, मैं डायग्राम बना रहा हूं, अच्छे से बना देते हैं डायग्राम तो क्लियर समझ में आ जाएगा। जैसे मेरे पास एक तरीके से कंटेनर है, ये हो गया मेरे पास कंटेनर, ठीक है। अब इस कंटेनर में क्या-क्या हम मिलाते हैं वो देखो। इधर से हम मिलाते हैं पल्प ऑफ ore, और इसके साथ क्या मिलाते हैं, ऑयल, ठीक है। और इधर है मेरे पास क्या, मिक्सचर, जो ore आई अपने पास उसका मिक्सचर है, और इसमें लगा है एक पैडल।
यहां पे लगा देता हूं मैं, इधर लगा है पैडल, ये घूम रहा है इस तरीके से, ठीक है। तो जब ये पैडल घूमता है और उधर से आ रही है ऑयल के साथ, तो क्या होता है, फ्रथ बनना स्टार्ट होता है। अब फ्रथ बनेगा तो वो ऊपर की तरफ आता जाएगा, ठीक है। ऐसे मैं बना देता हूं, फ्रथ बन रहा है तो ये ऊपर की तरफ आता जा रहा है, तो फ्रथ को मैं अलग कलर से बना देता हूं, समझ में आ जाएगा आपको। तो ये क्या है, फ्रथ ऊपर की तरफ आ गया। और जो फ्रथ होता है इसमें अपन एयर भी डालते हैं, ठीक है, यहां से इधर से एयर आ रही है, तो जो एयर बबल होते हैं उसके ऊपर फ्रथ चिपका रहता है, और इस फ्रथ को अलग कर लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं, लाइटर होता है ये, और उसको ड्राई कर लेते हैं तो ore के पार्टिकल्स जो है वो रिकवर हो जाते हैं। ये कहानी है पूरी। और गैंग पार्टिकल यहाँ पर नीचे सेटल हो जाते हैं, ठीक है। तो ये, ये प्रोसेस होती है, ठीक है। ये क्या है, फ्रथ है, ठीक है। और फ्रथ में क्या होता है, जो ore के पार्टिकल हैं वो चिपके होते हैं, तो उसको ड्राई कर लो तो ore पार्टिकल रिकवर हो गए, और यहाँ इंप्योरिटीज नीचे, गैंग पार्टिकल यहाँ आ जाएंगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस होती है। अब ये कहां पर यूज करते हैं उसके बारे में लिखेंगे। It is used for the concentration of sulphide ores. Sulphide ores, बहुत सारी सल्फाइड ओर्स होती हैं, आगे अपन पर्टिकुलर एलिमेंट की metallurgy पढ़ेंगे तो वहां और सल्फाइड ओर आपको मिलेंगे। अभी बस आप ये लिख लो सल्फाइड ओर, ठीक है। जैसे पीबीएस हो गया, एचजीएस हो गया, सीयूएफईएस टू हो गया, ये सब में ये यूज करते हैं। तो it is use for the concentration of sulphide ores. अब frothfloatation प्रोसेस की एक इंपॉर्टेंट बात और बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, it is also, it is also used for the separation of, for the separation of two sulphide ores. और जो एग्जाम्पल हमें पढ़ना है वो है पीबीएस और जेडएनएस का मिक्सचर है मेरे पास, ठीक है। तो इसको हमें सेपरेट करना है, तो हम क्या करते हैं, इसमें डेप्रेजेंट मिला देते हैं। डेप्रेजेंट मतलब होता है NaCN। डेप्रेजेंट का काम क्या होता है कि वो एक के साथ तो सॉल्युबल कंपाउंड बना लेता है और दूसरे को ऐसे ही छोड़ देता है। तो डेप्रेजेंट यहां यूज करते हैं क्या, NaCN। ध्यान रखना NaCN डेप्रेजेंट होता है, NaCN डेप्रेजेंट होता है, तो वो Zn के साथ कॉम्प्लेक्स बना लेता है, तो Na2ZnCN4, जिसको बोलते हैं सोडियम, सोडियम जिंको साइनाइड, जो कि सॉल्युबल होता है, यहां अंदर रह जाता है, और जो पीबीएस है वो बाहर आ जाता है, ठीक है, वो फ्रथ के साथ बाहर आ जाता है। तो इस तरीके से हम सेपरेट कर सकते हैं। तो बस ये ध्यान रखना आप कि पीबीएस और ZnS को सेप-, कैसे सेपरेट करते हैं, दो सल्फाइड को कैसे सेपरेट करते हैं, डेप्रेजेंट NaCN मिला देते हैं जिससे सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बन जाता है ये, तो ये नीचे रह जाता है और पीबीएस फ्रथ के साथ बाहर आ जाता है, जिसको सेपरेट कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये कहानी थी frothfloatation मेथड की, नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अगला मेथड है हमारा कॉन्सेंट्रेशन का leaching, ठीक है। इसमें दो अलग-अलग प्रोसेस हम पढ़ेंगे। पहली प्रोसेस क्या है leaching में, number one is leaching of alumina, alumina from bauxite ore, alumina from bauxite ore. Actual में बॉक्साइट ore जो होती है, पाउडर्ड ore अगर मैं बोलूं तो उसमें क्या क्या होता है, A L two O three होता है उसमें, और एस आई ओ टू होता है, एफ ई टू ओ थ्री होता है और टी आई ओ टू होता है। तो अगर मैं आपसे बोलूं पाउडर्ड ore जो है, बॉक्साइट ore क्या है, पाउडर्ड ore, तो पाउडर्ड ore जो होती है उसमें क्या क्या है मेरे पास, ए एल टू ओ थ्री है, प्लस एस आई ओ टू है, plus F E two O three है और प्लस टी आई ओ टू है। तो इसमें ये इंप्योरिटीज होती हैं और इसकी हमें leaching करानी है, ठीक। तो करते क्या हैं, अगर मेरे पास पाउडर्ड ore है तो ये सारी की सारी चीजें इसमें हैं, तो जब ये सारी की सारी चीजें इसमें हैं तो हम क्या करते हैं, इसमें मिलाते हैं एन ए ओ एच, मतलब एक तरीके से क्या कराते हैं, डाइजेशन कराते हैं। ये बायो वाला डाइजेशन नहीं है, यहाँ केमिस्ट्री में डाइजेशन का मतलब है स्लो हीटिंग कराते हैं, स्लो एंड कांस्टेंट हीटिंग को डाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। तो हम क्या कराते हैं, स्लो एंड कांस्टेंट हीटिंग कराते हैं with N A O H, concentrated N A O H solution. अगर हीट कराते हैं तो ये दोनों तो होते हैं इनसॉल्युबल और ये दोनों होते हैं सॉल्युबल, मतलब एन ए ओ एच इन दोनों से रिएक्ट कर लेता है और इनसे रिएक्ट नहीं करता है। मतलब ये क्या कर देंगे हम, इसको फिल्टर करके सेपरेट कर देंगे, इन दोनों की रिएक्शन होगी तो होगा क्या, जो सॉल्युबल वाले हैं वो अलग कर लो और इनसॉल्युबल वालों को अलग कर लो। इनसॉल्युबल कौन कौन है, F E two O three and T I O two, इसको हम फिल्टर करके सेपरेट आउट कर सकते हैं। और सॉल्युबल वाले कौन कौन से थे, ए एल टू ओ थ्री और एस आई ओ टू। अब हम क्या करेंगे, इनकी रिएक्शन लिखेंगे। तो यहां लिख देता हूं मैं रिएक्शन। तो ए एल टू ओ थ्री की रिएक्शन जब होगी किसके साथ, एन ए ओ एच के साथ, ठीक है, प्लस वाटर भी लिख दो यहां पर। ये रिएक्शन होती है 200 से 250 डिग्री सेंटीग्रेड और 35 से 36 बार प्रेशर, तो बनाता है sodium aluminate, N A A L O H four. क्या बनता है ये, सोडियम एल्यूमिनेट, सोडियम एल्यूमिनेट, ठीक है, ये बनता है। अब सोडियम एल्यूमिनेट को हम क्या करा लेते हैं, अच्छा इसके साथ एक और रिएक्शन चल रही पैरेलली, क्या, एस आई ओ टू। तो एस आई ओ टू की रिएक्शन किससे, एन ए ओ एच के साथ, तो ये क्या बनाएगा, N A two S I O three, ठीक है, सोडियम सिलिकेट, सोडियम सिलिकेट। अब हम क्या करते हैं, इसका न्यूट्रलाइजेशन कराते हैं बाय CO2, ठीक है। तो इसका न्यूट्रलाइजेशन कराएँगे बाय CO2, तो NaAlOH4 इसका न्यूट्रलाइजेशन कराएँगे बाय CO2, तो ये बनाता है Al2O3 dot X H two O और प्लस बनेगा NaHCO3, ठीक है। अब जो Al2O3 है उसके साथ कुछ वाटर जुड़ा हुआ है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, तो उसको रिमूव करना है, तो 1470 केल्विन पर उसको हीट करा देते हैं, तो जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है वो रिमूव हो जाता है और आपको एल्यूमिना मिल जाता है। तो ये कहानी होती है पूरी, Al2O3 आपको मिल गया। मतलब जो इंप्योरिटीज थी वो हमने क्या कर दी, दूर कर दी। तो करते क्या है, क्या प्रोसेस है पूरी, अपने पास एक बार फिर समझा रहा हूं, ध्यान से सुन लो। पाउडर्ड ore है जिसमें ये चारों चीजें हैं, कॉन्सेंट्रेटेड NaOH मिलाया, ये दोनों इनसॉल्युबल, ये दोनों सॉल्युबल हैं, मतलब ये दोनों रिएक्शन कर लेंगे, ये नहीं करेंगे। जो नहीं करेंगे उसको फिल्टर करके सेपरेट कर लेंगे, जो करेंगे उसको आगे ले चलेंगे। कैसे करेंगे, Al2O3 NaOH के साथ रिएक्शन करता है इन प्रेजेंस ऑफ वाटर, ये टेम्परेचर प्रेशर की कंडीशन सोडियम एल्यूमिनेट बनाता है, और साथ साथ SiO2 भी रिएक्शन करता है तो सोडियम सिलिकेट बनाता है। अब क्या करते हैं, न्यूट्रलाइजेशन कराते हैं किससे, CO2 से, तो इसकी कोई रिएक्शन नहीं तो ये पीछे रह जाता है, ये आगे आएगा, रिएक्शन करके क्या बना लेगा, Al2O3 dot X H two O. अब 1470 पे इसको हीट करा देते हैं तो एल्यूमिना मिल जाता है और ये पीछे छूट जाता है। मतलब इस तरीके से आपने क्या करा दिया, कॉन्सेंट्रेशन करा दिया, मतलब इंप्योरिटीज को रिमूव कर दिया। तो ये कौन सा है, ये पहला है leaching में, कौन सा, एल्यूमिना फ्रॉम बॉक्साइट। अब हम सिल्वर और गोल्ड के बारे में भी पढ़ेंगे, पहले आप ये नोट कर लो। तो leaching में हमने पहला पढ़ लिया एल्यूमिना फ्रॉम बॉक्साइट, और आगे बढ़ते हैं सेकंड नंबर पर leaching में है leaching of silver and gold. ठीक है, leaching में सिल्वर एंड गोल्ड की leaching कैसे कराते हैं, बहुत आसान रिएक्शन है। देखो क्या होता है, मेटल की रिएक्शन होती है KCN या NaCN, KCN या NaCN दो में से कोई भी ले लो, मैं CN माइनस लिख देता हूं, ठीक है। Metal plus CN minus in presence of air plus water, ये देता है MCN होल ट्वाइस, ये बनाता है सबसे पहले नेगेटिव। अगर Na होता तो बाहर Na लगा देते, यहां K होता तो K लगा देते, प्लस OH नेगेटिव। अब क्या होता है, मोर रिएक्टिव मेटल से डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाती है, यहां पर Zn लेते हैं अपन, तो MCN whole twice नेगेटिव, इसकी रिएक्शन किससे, Zn से, तो ये बनाता है metal plus Zn CN four two negative, ठीक है, इस तरीके से। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है leaching की। और यहां मेटल M क्या क्या है आपका, सिल्वर एंड गोल्ड आप यहां पर ले सकते हो।
तो बहुत आसान है, मेटल की रिएक्शन सी एन माइनस से plus O two plus water क्या देगा, M C N whole twice negative, और ये जेड एन के साथ रिएक्शन करके मेटल आपको वापस मिल जाएगा। तो जो भी इंप्योरिटीज इसमें रही होंगी, अर्थ इंप्योरिटीज, वो दूर हो जाएंगी, क्योंकि आपने क्या करा, मेटल को पहले कॉम्प्लेक्स में लाए, फिर कॉम्प्लेक्स से बाहर निकाल दिए, तो जो इंप्योरिटीज बिहाइंड छूट गई हैं पीछे वो अलग हो जाएंगी, ठीक है, और मेटल आपको मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं MacArthur Forest cyanide process, cyanide process, ठीक है, नाम ध्यान रखना इसका, नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं और पर्टिकुलर एलिमेंट की metallurgy अब हम यहां से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अपन इसमें बहुत सारी metallurgy पढ़ेंगे, ध्यान से समझते जाना, और मेजर पोर्शन अपन एनसीईआरटी का कवर करेंगे इसमें, ठीक है। बाकी और भी बहुत मेटल होते हैं, उसकी भी metallurgy है मेरे नोट्स में, लेकिन मैं प-, पूरा का पूरा आपको नहीं पढ़ाऊंगा, मैं सिर्फ उतना ही पढ़ाऊंगा जितना एनसीईआरटी में दिया और हमारे काम का जितना है। मैं आपको लेड की metallurgy, सिल्वर की metallurgy, टिन की metallurgy ये सब नहीं बताऊंगा, लेकिन अगर आपको ये पढ़ना है तो एप्लीकेशन पर नोट्स डले हुए हैं metallurgy के, तो वहां जाकर आप रीड कर सकते हो अगर आपकी इच्छा है तो। लेकिन वीडियो लेक्चर में मैं सिर्फ वही metallurgy कवर कराऊंगा जो एनसीईआरटी में आपके दिए हुए हैं, क्योंकि वही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं, जेड एन की metallurgy हम समझते हैं। तो होता क्या है, जब कभी भी metallurgy आप एक्सट्रैक्शन करते हो किसी भी मेटल का, तो प्रॉपर आपको प्रोसेस फॉलो करना है। पहला प्रोसेस क्या है, नंबर वन इज पल्वराइजेशन, ठीक है। तो नंबर वन आपको क्या करना है, पल्वराइजेशन मतलब क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग करनी है। तो ore को आप पाउडर्ड फॉर्म में लाओगे, ठीक। और कौन सी ore है अपने पास, Z N S zinc blende या स्फेलराइट इसको बोलते हैं। तो इसके क्या है, इसको हमने पाउडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है, पल्वराइजेशन में। अब ये सल्फाइड ore है तो कॉन्सेंट्रेशन हम कैसे करेंगे, सल्फाइड ore के लिए हम frothfloatation मेथड यूज करते हैं, तो मैं डबल एफ लिख रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में, frothfloatation मेथड मतलब डबल एफ मेथड। तो कहां पहुंच गए भैया, कॉन्सेंट्रेशन हो चुका है। अब हमें थर्ड नंबर पर क्या करना है, आइसोलेशन, मतलब जो कॉन्सेंट्रेटेड ore है उससे मेटल को एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो extraction of metal from concentrated ore, जिसको मैं प्रोसेस का नाम दे रहा हूं आइसोलेशन। अब आइसोलेशन में, आइसोलेशन में दो और प्रोसेस इन्वॉल्व हैं, क्या है, नंबर वन इज roasting. Roasting हम क्यों कराते हैं, क्योंकि जेड एन एस जो है, जो सल्फाइड ore होती है, तो वो है मोर स्टेबल, इससे हम लेस स्टेबल ऑक्साइड में कन्वर्ट कराएंगे। तो roasting में हम क्या करते हैं, heating in presence of air, ठीक, heating in presence of air हम कराते हैं, तो क्या बनता है, ऑक्साइड क्या लेस स्टेबल। तो heating in presence of air हम कराएंगे तो क्या बन जाएगा ये Z N O plus S O two. तो Z N S plus O two को हीट कराया तो क्या बना, Z N O plus S O two बना। और ये क्या है, मोर स्टेबल, ये लेस स्टेबल। अब इसको आप आगे रिड्यूस करा सकते हो, ठीक। तो roasting को अगर आपको बिल्कुल आराम से डिफाइन करना हो छोटे से डेफिनेशन से, तो क्या बोलोगे, heating Heating in presence of excess air या एयर लिख दो चलेगा, heating in presence of air, तो इसको हम क्या बोलते हैं, roasting बोलते हैं। Heating in presence of air is called roasting, ठीक है। तो आप क्या करते हो, मोर स्टेबल सल्फाइड से लेस स्टेबल ऑक्साइड में आ गए, अब इसको रिड्यूस करा लोगे। तो आइसोलेशन में पहला roasting हो गया, सेकंड इसमें है रिडक्शन, और यहाँ जो रिडक्शन होता है कार्बन रिडक्शन होता है, तो रिडक्शन बाय कोक, तो रिडक्शन बाय कोक। अगर मुझे इसका टेम्परेचर लिखना है, अगर आप चाहो याद करना, तो ये होता है 1200 केल्विन के अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। और रिडक्शन बाय कोक ये होता है 1400 डिग्री सेंटीग्रेड पर। कैसे, ZnO plus coke 1400 degree centigrade, ये क्या बनाएगा, Zn plus CO बनाएगा, ठीक है, CO गैस निकल जाएगी। लेकिन यहाँ जो Zn बना उसमें कुछ भी इंप्योरिटीज वगैरह हुई तो ये जो Zn है वो क्या होता है, इंप्योर Zn होता है, ठीक है, इंप्योर Zn है। अब इसको आपको प्यूरिफाई कराना है तो purification के अलग-अलग मेथड होते हैं। इसमें हम purification का अलग से एक पार्ट कवर करेंगे, लेकिन मेजर जो हम purification करते हैं जो सबसे इफेक्टिव होता है वो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग होता है, ठीक है। तो मैं जितनी भी metallurgy है वहां पर मैं इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग करूंगा जहां जरूरत पड़ेगी, और जहां कुछ स्पेशल मेथड होंगे तो वहां बताऊंगा। तो इसमें Zn में इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग से purification होता है। तो थर्ड नंबर पे आइसोलेशन हो गया, फोर्थ नंबर है इसमें purification. तो purification में क्या होता है यहां पर, purification by electrolytic refining, purification by electrolytic refining. तो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग मेथड क्या होता है, आपने इलेक्ट्रोलिसिस तो पढ़ा ही है ना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलिसिस में क्या होता है, अपने पास एक कंटेनर होता है, डायग्राम एक बार अच्छे से बना लेते हैं, एक बार ही डायग्राम बनाएंगे, फिर आगे से अपन डायग्राम नहीं बनाएंगे, डायरेक्ट लिख लिया करेंगे, ठीक। तो डायग्राम कैसा है, अपने पास एक क्या है, कंटेनर है, इसमें एक एनोड एक कैथोड होता है, ये आप जानते ही हो। एनोड पर ऑक्सीडेशन और कैथोड पर रिडक्शन होता है, ये भी आपको पता है। ये अपने पास एनोड कैथोड हो गए, ठीक है। यहां पावर सप्लाई लगा देते हैं अपन, इसको बोलते हैं एनोड, इस वाले को, और इसको बोलते हैं कैथोड। एनोड पर हम रखते हैं इंप्योर मेटल, इंप्योर मेटल होता है ये एनोड, और यहां मिलता है आपको प्योर मेटल, प्योर मेटल, ठीक। और जो इसमें इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन हम लेते हैं वो होता है ZnSO4 and small amount of H2SO4।
तो इसके जो इलेक्ट्रोलाइट हैं Z N S O four plus small amount of H two S O four, ठीक। तो जो भी इंप्योरिटीज वगैरह होती हैं जो यहाँ पर दूर नहीं हुई थी कॉन्सेंट्रेशन के दौरान, तो जो आपको impure metal, impure Z N यहाँ मिला, तो होता क्या है यहाँ पर एट एनोड जो रिएक्शन होती है, at anode Z N convert होता है जेड एन टू प्लस में, ठीक, और at cathode Z N two plus convert होता है जेड एन में, ठीक है। यहाँ दो इलेक्ट्रॉन लिख लो, लेकिन दोनों में क्या हुआ, यहाँ जो जेड एन था वो क्या था, इंप्योर था, और यहाँ जो जेड एन मिला वो क्या मिला, प्योर जेड एन मिला, ठीक। अब जो मोर बेसिक इंप्योरिटीज होती हैं वो सॉल्यूशन में रह जाती हैं, और लेस बेसिक इंप्योरिटी जो होती हैं वो यहाँ पर एनोड मड इसको बोलते हैं, यहाँ पर आ जाती हैं ना, तो इंप्योरिटीज यहाँ पर इकट्ठी हो गई, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस होता है। अब ये डायग्राम हम बार-बार नहीं बनाएँगे। अब अगले एलिमेंट की जब metallurgy में इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग यूज करेंगे तो एनोड रिएक्शन, कैथोड रिएक्शन और अपन क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइट लिख लेंगे, ठीक है, इस टाइप से। बस एक बार डायग्राम दिखाना था कि एक्चुअल में होता क्या है इलेक्ट्रोलिसिस में। एनोड ये होता है, कैथोड ये होता है, ये इम्प्योर, ये प्योर, ये दोनों रिएक्शन होती है और इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक। तो ये कहानी हो गई जेड एन की। इसमें ध्यान रखना कौन सा वाला रिडक्शन मेथड यूज होता है, कार्बन रिडक्शन बोलते हैं इसको, ठीक है। यहाँ क्या हुआ roasting में, सबसे पहले heating in presence of air, isolation कराया आपने, heating in presence of air, Z N S plus O two, heating हुई Z N O plus S O two बना, ठीक। और यहाँ पर फिर कार्बन रिडक्शन हुआ और फिर purification करा दिया। ओके, नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगले नंबर पर है हमारा सेकंड नंबर है कॉपर की metallurgy करना है, ठीक है। चाल्कोपायराइट या कॉपर पायराइट से हम क्या करेंगे, C U F E S two को बोलते हैं, इसका नाम है C U F E S two, इसका फॉर्मूला है। इससे हम कॉपर का एक्सट्रैक्शन करेंगे। कैसे करना है, सबसे पहला प्रोसेस तो आप जानते ही हैं क्या होता है, नंबर वन प्रोसेस। पहले आपको कराना है पल्वराइजेशन, मतलब crushing and grinding. Second number पर सल्फाइड ore है तो कॉन्सेंट्रेशन कैसे करेंगे, डबल एफ मेथड, तो concentration by frothfloatation method. चलो भैया ये काम हो गया। अब थर्ड नंबर पर क्या करना है, आइसोलेशन। अब आइसोलेशन मतलब कॉपर आपको चाहिए इंप्योर कॉपर, किससे, C U F E S two से, तो उसको बोलते हैं अपन आइसोलेशन प्रोसेस। क्या क्या होता है इसमें, अपने पास रिवर्बरेटरी फर्नेस होता है, उस फर्नेस में हम क्या करते हैं, roasting कराते हैं, ठीक है। तो पहला प्रोसेस क्या है इसमें, roasting. roasting मतलब heating in presence of air, ये आप जानते ही हो। तो roasting कराएँगे तो C U F E S two, इसकी roasting कराई, ओ टू के साथ हीटिंग कराएँगे तो बनता है इसमें C U two S plus F E S plus S O two, ये गैस निकलती है। बाकी यहाँ दोनों सल्फाइड बनते हैं। अब इसमें कुछ सल्फर की इंप्योरिटी, आर्सेनिक की इंप्योरिटी, फास्फोरस की इंप्योरिटी, एंटीमनी की इंप्योरिटी, वो ऑक्साइड के फॉर्म में अलग हो जाती है। अगर आप रिएक्शन लिखना चाहो, मान लो सल्फर की इसमें इंप्योरिटी है तो एस ओ टू के फॉर्म में निकल जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ पर आर्सेनिक की इंप्योरिटी है तो ऑक्साइड बना लेगा A S two O three, तो जो भी ये इंप्योरिटीज हैं वो किस फॉर्म में निकल जाती हैं, ऑक्साइड के फॉर्म में निकल जाती हैं, ठीक है। एंटीमनी की इंप्योरिटी हुई तो S B two O three. तो जो भी इंप्योरिटीज हैं, ठीक है, ये सब क्या है, इंप्योरिटीज। तो जो भी यहां पर इंप्योरिटीज हैं वो किसके फॉर्म में निकल जाती हैं, ऑक्साइड बना के निकल जाती है जब आप roasting करा रहे होते हो, ठीक है। अब यहां क्या हुआ, जो C U two S plus F E S बना, अब roasting तो हो ही रही है, तो सी यू टू एस और एफ ई एस ये फर्दर ऑक्सीडाइज होकर, मतलब ये फर्दर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेते हैं। जैसे C U two S plus O two ये देता है आपको C U two O plus S O two, और F E S plus O two ये देता है एफ ई ओ, और इसमें हम सिलिका मिलाते हैं, सिलिका एस आई ओ टू होता है, ठीक है। सिलिका इसमें इसलिए मिलाते हैं क्योंकि यहां पर एफ ई ओ जो है वो इंप्योरिटी है, तो एफ ई ओ क्या है, एक बेसिक इंप्योरिटी है। क्या है ये, बेसिक इंप्योरिटी, बेसिक इंप्योरिटी। तो बेसिक इंप्योरिटी के लिए हम एक एसिडिक कंपाउंड का यूज करते हैं और इसी कंपाउंड को बोलते हैं हम acidic flux, acidic flux. S I O two इसलिए यूज करते हैं ताकि ये रिएक्शन करके F E S I O three slag बना ले। क्या बना ले, स्लैग बना ले। स्लैग क्या होता है, लाइटर होता है, ठीक है। स्लैग क्या होता है, लाइटर होता है, इसको आप बोलेंगे अपन फेरस सिलिकेट, है ना। तो स्लैग क्या है, लाइटर होता है, किससे, गैंग पार्टिकल से, इंप्योरिटीज से, तो वो इजीली सेपरेट आउट आप उसको कर सकते हो, ठीक है। तो फ्यूजेबल स्लैग भी इसको बोलते हैं अपन, ये ऊपर आ जाता है और उसको इजीली सेपरेट कर सकते हो, लाइटर होता है ये गैंग पार्टिकल से। तो ये वाली बात चलो खत्म हो गई। अब होता क्या है, जो अपने पास यहां पर सी यू टू एस और एफ ई एस का मिक्सचर है, सी यू टू एस और एफ ई एस के मिक्सचर को बोलते हैं मैट, ठीक है, M A double T E, matte. क्या है, M A double T E, matte. Matte क्या होता है, सी यू टू एस और एफ ई एस का क्या होता है, मिक्सचर। अब होता क्या है, ये जो सी यू टू एस और एफ ई एस का मिक्सचर बना, यहां कुछ रिएक्शन होनी होगी वो हो जाएगी, और जो सी यू टू एस और एफ ई एस का जो मिक्सचर है जिसको मैट बोल रहे हैं अपन, इसको हम ले जाते हैं बेसेमर कन्वर्टर में और सिलिका डाल के इसको आग लगा देते हैं, मतलब इसको हीट करा देते हैं। तो सी यू टू एस और एफ ई एस क्या करता है यहां पर, कहां पर, in Bessemer converter, in Bessemer converter matte के आगे रिएक्शन होती है फर्दर। मैट में क्या है आपके पास, सी यू टू एस, तो जो यहां कहानी है वो यहां भी होगी। C U two S O two के साथ रिएक्शन करके बना लेगा C U two O plus S O two, ठीक है। और एफ ई एस ये सेम कहानी यहां दोहराएगा, ये बनाएगा F E O plus S O two, और सिलिका मिला ही देते हैं अपन, तो जो बचा खुचा है इंप्योरिटी वो यहां अलग हो जाता है, F E S I O three slag के फॉर्म में निकल जाता है। अब ये जो सी यू टू ओ बना, ये जो बनता है और जो सी यू टू एस है, ये आपस में सेल्फ रिडक्शन करते हैं, जिससे अपने को कॉपर मिलता है। तो इसमें क्या होता है, सेल्फ रिडक्शन प्रोसेस भी होती है, self reduction process, self reduction process. Self reduction process में क्या होता है, सी यू टू ओ की रिएक्शन होती है किससे, सी यू टू एस के साथ, तो ये क्या बनाता है, C U plus S O two. और एस ओ टू गैस निकलने की वजह से ये जो कॉपर होता है ये फफोलेदार कॉपर होता है, जिसको बोलते हैं ब्लिस्टर कॉपर। इसका क्या नाम है, ब्लिस्टर कॉपर। 98 टू 99% तक ये प्योर होता है कॉपर, ठीक है। तो ब्लिस्टर कॉपर क्या है, हम उसको इंप्योर ही बोलेंगे अभी, है ना। ब्लिस्टर कॉपर क्या है, इंप्योर फॉर्म ऑफ कॉपर। अब हम क्या करते हैं, इसकी इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग करते हैं। तो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग में भी कुछ इंप्योरिटी दूर होती है, तो जो आपको फिर कॉपर मिलता है उसको हम प्योर कॉपर बोलते हैं। समझ गए? एक बार पूरी कहानी फिर बता रहा हूं, ध्यान से समझ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है इसकी metallurgy. चाल्कोपायराइट या कॉपर पायराइट से C U F E S two का एक्सट्रैक्शन होता है कॉपर का, इस वाली ओर से कॉपर का एक्सट्रैक्शन कराते हैं अपन। प्रोसेस आपको पता है, सबसे पहले क्या कराते हैं, पल्वराइजेशन कराते हैं। सेकंड नंबर अगर सल्फाइड हो रहे हैं तो frothfloatation मेथड से कॉन्सेंट्रेशन कराते हैं, और थर्ड प्रोसेस पर आइसोलेशन आप कराते हो, ठीक है। अब होता क्या है आइसोलेशन में, सबसे पहले हम कराते हैं roasting. roasting में क्या होता है, C U F E S two O two के साथ हीट कराते हैं, heating in presence of air, ये दो सल्फाइड देता है, सी यू टू एस देता है, एफ ई एस देता है। ऐसा बोलते हैं कि सी यू टू एस जो है वो 98% और एफ ई एस 2% के आसपास होता है मैट में, परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है, बस ये ध्यान रखना दो सल्फाइड होते हैं, सी यू टू एस और एफ ई एस, और एस ओ टू गैस निकल जाती है। अब जो भी इंप्योरिटीज हैं, सल्फर, फॉस्फोरस, एंटीमनी, ठीक है, ये सारी आर्सेनिक वगैरह, वो ऑक्साइड के फॉर्म में रिमूव हो जाती हैं। तो अभी हमारे पास क्या है, सी यू टू एस है और एफ ई एस है। ये कहानी कहाँ होती है, रिवर बैटरी फर्नेस में होती है। अब हीटिंग तो आप करा ही रहे हो, तो ये जो सल्फाइड है वो फर्दर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेंगे, तो C U two S O two के साथ रिएक्शन करके C U two O plus S O two बनाएगा, और F E S O two के साथ रिएक्शन करके एफ ई ओ बनाएगा। अब एफ ई ओ क्या है, बेसिक इंप्योरिटी, तो हम इसमें एसिडिक फ्लक्स मिला देते हैं पहले ही, ठीक है। तो एस आई ओ टू क्या है, एसिडिक फ्लक्स, तो वो क्या बना लेता है, स्लैग, और स्लैग क्या होता है, लाइटर होता है, किससे, गैंग पार्टिकल या इंप्योरिटीज से, तो उसको इजिली रिमूव कर लिया जाता है। अब जो अपने पास सी यू टू एस और एफ ई एस का मिक्सचर, इसको मैट बोलते हैं, इसको हम बेसेमर कन्वर्टर में भी ले जाते हैं। देखो कुछ हद तक तो यहाँ कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब ये रिएक्शन हो जाएंगी, जो बचा रहेगा उसको हम यहाँ ले आएंगे। तो सी यू टू एस और एफ ई एस बेसेमर कन्वर्टर में क्या रिएक्शन करता है, फिर वही सिलिका डाल देते हैं और ऑक्सीजन के साथ हीटिंग करा देते हैं, मतलब एक तरीके से यहाँ भी roasting ही चल रही है। तो C U two S O two के साथ फर्दर वही वाली रिएक्शन देगा, यहाँ पर भी देगा और एफ ई एस वाला भी देगा, लेकिन यहाँ एक रिएक्शन और होगी, कौन सी, सेल्फ रिडक्शन। क्या होगा, सी यू टू ओ और जो बचा हुआ सी यू टू एस है वो आपस में रिएक्शन करके आपको कॉपर दे देंगे। इंप्योर कॉपर है ये, ब्लिस्टर कॉपर इसको हम बोलते हैं, ठीक। ब्लिस्टर इस कॉपर इसलिए बोलते हैं क्योंकि S O two gas removal की वजह से ऐसा होता है। अब जो कॉपर यहां आया इसका हम क्या कराएंगे, purification. तो पहले आप ये यहां तक नोट कर लो, फिर हम purification पर चलते हैं। अब हम कराएंगे इसका purification, ध्यान से देखना जरा। purification इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग से करेंगे, पूरा डायग्राम नहीं बनाएंगे, बस क्या बोलेंगे अपन यहां पर, ये बोलेंगे कि at anode, at anode इंप्योर कॉपर रखते हैं, मतलब ब्लिस्टर कॉपर रखते हैं, ठीक है। इंप्योर कॉपर कहां होता है? एनोड पर, एट कैथोड। कैथोड पर क्या मिलता है आपको? प्योर कॉपर, प्योर कॉपर मिलता है, ठीक है। और इलेक्ट्रोलाइट कौन सा यूज करते हैं? इलेक्ट्रोलाइट हम यूज करते हैं कॉपर सल्फेट और H two S O four, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट यूज करने का मेन रीजन ये होता है कि ये कंडक्टिविटी को बढ़ा देता है, ठीक है, रिएक्शन को थोड़ा तेज कर देता है। तो electrolyte C U S O four plus H two S O four, anode पर इंप्योर और कैथोड पर प्योर। अब इसमें क्या होता है, एनोड मड जो होती है जहां पर इंप्योरिटीज होती हैं, ठीक है, तो इंप्योरिटीज जो होती हैं, इंप्योरिटीज लाइक कौन कौन सी, antimony, S B, selenium, tellurium, silver, gold, platinum, E T C, ये सब इंप्योरिटीज क्या होती हैं, एनोड मड में चली जाती हैं। कहां पर चली जाती हैं ये इंप्योरिटीज? एनोड मड। मैंने बताया था डायग्राम बनाकर आपको पीछे इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग अभी पीछे समझाई थी, मतलब एनोड के नीचे इकट्ठी हो जाती है ये, ठीक है। और एनोड पर क्या रिएक्शन होती है, अगर आप रिएक्शन लिखना चाहो तो इंप्योर कॉपर कन्वर्ट होता है किसमें, सी यू टू प्लस में, और यहाँ क्या रिएक्शन होती है, C U two positive solution से कन्वर्ट होता है किसमें, कॉपर में, ठीक है। ग्रेफाइट की थोड़ी कोटिंग भी यहाँ पर कर देते हैं, ठीक है, ताकि डिपोजिशन ना हो पाए ज़्यादा कॉपर का। मतलब अपन क्या कर रहे हैं, इंप्योर से प्योर बना रहे हैं, ठीक है, बस ये ध्यान रखना, ग्रेफाइट की कोटिंग भी रहती है, है ना। अब इससे रिलेटेड एक दो पॉइंट और हैं। इससे रिलेटेड एक दो पॉइंट क्या है कॉपर की metallurgy से रिलेटेड। हम कॉपर को जो लो ग्रेड ore होती है कॉपर की, हाइड्रोमेटलर्जी के थ्रू भी हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और एक दो पॉइंट और हैं इसमें कॉपर की metallurgy में जो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, डिस्कस करना जरूरी है, ध्यान से देखो जरा। अगला है extraction of, extraction of copper from low grade ore. Low grade ore क्या होती है, जिसमें कॉपर का कंटेंट बहुत कम होता है, लेकिन यहां से भी अपन एक्सट्रैक्शन कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, हाइड्रोमेटलर्जी अपन यूज करते हैं। हाइड्रोमेटलर्जी क्या होता है, हाइड्रोमेटलर्जी, हाइड्रोमेटलर्जी में क्या करते हैं अपन, जो ore है उसको सॉल्यूशन में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, with the help of acid या फिर बैक्टीरिया। तो वो सॉल्यूशन में C U two positive ion के फॉर्म में रहेगी अगर कॉपर की कर रहे हो तो, और C U two positive ion से अपन या तो उसकी आयरन से रिएक्शन करा दो या जेड एन से या एच टू से, तो कॉपर मिल जाता है आपको। तो मैं रिएक्शन लिख रहा हूं, क्या होगी, जो कॉपर है उसको हम कन्वर्ट करते हैं सी यू टू पॉजिटिव का एक्वा सॉल्यूशन बना लेते हैं। हाइड्रोमेटलर्जी की पूरी प्रोसेस ये है कि with the help of acid या बैक्टीरिया तो सी यू टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है ये, है ना। अब सी यू टू पॉजिटिव जो है उससे हम कॉपर कैसे रिकवर करते हैं, इसकी रिएक्शन एच टू से करा दो तो C U plus H positive ये बना लेगा, या सी यू टू पॉजिटिव की रिएक्शन आप जेड एन से करा दो, क्योंकि जेड एन इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ऊपर आता है तो ये कॉपर डिस्प्लेस कर देगा और आयरन भी कर सकता है। अब इसमें सवाल ये आता है, जेड एन स्क्रैप या आयरन स्क्रैप यूज करते हैं, इन दोनों में से बेस्ट मेथड कौन सा हम माने? ऑब्वियसली सीधी सी बात है कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में Z N is more reactive than F E, तो जेड एन की रिएक्शन अच्छी होगी, रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी, लेकिन जेड एन क्या है, कॉस्टलियर होता है कंपेरिजन टू एफ ई। तो ऐसा सजेस्ट किया जाता है कि ये वाला मतलब आयरन स्क्रैप यूज़ करोगे तो ये ज़्यादा अच्छा, मतलब एडवांटेज है इसका कि ये सस्ता है, और जेड एन क्या है, महँगा है, ठीक है। बाकी रिएक्शन तो दोनों ही होती है यहाँ पे। तो ये बात हो गई extraction of copper from low grade ore. एक और होता है, आप कॉपर ऑक्साइड से भी कॉपर का एक्सट्रैक्शन कर सकते हो। तो extraction of carbon reduction use होता है यहां पर, है ना, extraction of copper from C U two O, cuprous oxide बोल दो आप। अब इसमें क्या होता है, सी यू टू ओ कैसे बनता है, सी यू टू एस का हम क्या कराते हैं, roasting. roasting मतलब heating in presence of air, तो ये बनाएगा C U two O plus S O two. अब ये जो सी यू टू ओ है इसकी रिएक्शन आप करा दो कार्बन से, और कार्बन यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट के फॉर्म में यूज होगा, और रिड्यूसिंग एजेंट के फॉर्म में जो यूज करते हैं अपन यहाँ पर, इस रिएक्शन को बोलते हैं स्मेल्टिंग, ठीक है। हीटिंग कराते हैं रिड्यूसिंग एजेंट के प्रेजेंस में, स्मेल्टिंग बोलते हैं। तो ये बनता है कॉपर प्लस एसओ टू। बाकी आगे इसका purification आप करवा सकते हो, ठीक। जिन रिएक्शन में कॉपर के साथ एसओ टू बनता है उसको हम ब्लिस्टर कॉपर बोलते हैं, इसको ब्लिस्टर कॉपर नहीं बोलेंगे, है ना। ब्लिस्टर कॉपर किसको बोलते हैं, जहां पर एसओ टू गैस रिलीज होती है उसको, ठीक है। तो नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अगली metallurgy हमारी सिल्वर की। ध्यान से देखना जरा। पहली बात तो और कौन से यूज करते हैं यहाँ पर, अर्जेंटाइट यूज करते हैं, ए जी टू एस। अब क्या होता है प्रोसेस आपको पता है। नंबर वन क्या करना है, पल्वराइजेशन। पल्वराइजेशन करेंगे, क्रशिंग और ग्राइंडिंग, मतलब पाउडर्ड ore बनाएंगे। उसके बाद सल्फाइड ore है तो concentration by double F method, frothfloatation method लगाएंगे यहाँ पर। और इसमें एक और तरीके से कॉन्सेंट्रेशन होता है, leaching जिसको बोलते हैं अपन, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, थर्ड नंबर पे लिख रहे हैं MacArthur Forest cyanide process, cyanide process, ठीक है। इसके थ्रू अपन आइसोलेशन भी कर लेते हैं। कैसे देख, देखना ध्यान से। जो ए जी टू एस है इसकी रिएक्शन एन ए सी एन या के सी एन के साथ होगी। जैसे मान लो मैं एन ए ले लेता हूं, ठीक है, तो N A C N plus O two, इसके साथ इसकी रिएक्शन हो रही है, एयर के प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, तो ये बनाता है N A A G C N whole twice, sodium argentocyanide, ठीक है, और प्लस इसमें बनता है Na2S। अब एयर पहले से ही प्रेजेंट है तो Na2S ऑक्सीडाइज होगा Na2S2O3 में, थायोसल्फेट में, और फर्दर फिर ऑक्सीडाइज होकर फाइनल आपको दे देगा Na2SO4, ठीक। और यहां पर Zn के साथ इसकी रिएक्शन करा देते तो सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बन जाता है sodium zincocyanide, Na2ZnCN4 plus यहां मिलेगा आपको क्या, सिल्वर। लेकिन ये सिल्वर क्या होगा, इंप्योर होगा। अब इसका purification कराना होगा आपको। ये कॉम्प्लेक्स ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉम्प्लेक्स है ये, ठीक है, डायरेक्ट एग्जाम में आ चुके हैं ये। अगर मुझे purification कराना है तो कैसे कराएंगे अपन, एनोड कैथोड और इलेक्ट्रोलाइट लिखते हैं। तो purification में क्या करना है, एट एनोड, एट एनोड क्या रखते हो आप एनोड पर, इंप्योर सिल्वर, ठीक है, और बाकी जो इंप्योरिटीज है वो एनोड मड में इकट्ठी हो जाएंगी। और एट कैथोड क्या मिलता है आपको, प्योर सिल्वर। रिएक्शन बहुत सिंपल है, आप खुद से भी लिख सकते हो। एजी से एजी प्लस बना दो और एजी प्लस से एजी बना दो। यहाँ एजी से एजी प्लस बनेगा, यहाँ एजी प्लस से एजी बनेगा। और इलेक्ट्रोलाइट क्या यूज करते हो यहाँ, इलेक्ट्रोलाइट, तो जो इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं वो होता है सिल्वर नाइट्रेट और प्लस एच एन ओ थ्री। ये क्या काम करता है, ये कंडक्टिविटी को बढ़ा देता है, ठीक है, तो रिएक्शन फास्ट हो जाती है। तो ये कहानी हो गई सिल्वर के लिए। गोल्ड के लिए एक्सट्रैक्शन करेंगे तो गोल्ड क्या है, नेटिव ore है, ठीक है। तो जो गोल्ड है उसकी डायरेक्ट हम leaching कराएंगे, वही अपना NaCN in presence of air, ठीक है। इधर आपको लिखना हो तो यहाँ OH माइनस भी लिख सकते हो आप, ठीक है, इधर OH माइनस भी बनता है। तो क्या बनेगा यहां पर, Na AU CN whole twice ऐसा, और प्लस OH माइनस, ठीक है। अब क्या होगा, इसकी रिएक्शन Zn से कराओगे तो Zn क्या करेगा, यहां से AU को निकाल देगा और Na2Zn CN4 soluble complex बन जाएगा। ये भी मैकआर्थर फॉरेस्ट साइनाइड प्रोसेस ही है ये दोनों ही, ठीक है, अपन ने leaching में भी लिखी थी। अब क्या होगा, यहां पर purification कराएंगे कैसे, तो मैं सीधा सीधा purification ही लिख देता हूं, है ना। तो पहले leaching हो गई, फिर purification हो गया, ठीक। तो ये हो गई आपकी leaching, सेकंड नंबर लिख देता हूं मैं इसको, है ना, leaching. तो फर्स्ट पॉइंट क्या है फिर, पल्वराइजेशन तो है ही, है ना, पल्वराइजेशन मतलब क्रशिंग ग्राइंडिंग करने के बाद आप leaching कराओगे तो आपको इंप्योर गोल्ड मिलेगा। क्या मिलेगा, इंप्योर गोल्ड मिलेगा। अब इसको प्यूरिफाई करा लो आप, तो purification में क्या करोगे आप, एट एनोड क्या रखोगे, इंप्योर गोल्ड, इम्प्योर गोल्ड, और एट कैथोड क्या मिलेगा आपको, प्योर मिलेगा, इंप्योरिटीज एनोड में इकट्ठी हो जाएंगी। और जो इलेक्ट्रोलाइट है A U C L three और एच सी एल का लेते हैं अपन, है ना। तो इलेक्ट्रोलाइट जो यूज किया जाता है वो A U C L three plus H C L, ठीक है। इसका purification उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन चीज क्या है, ये सॉल्युबल कॉम्प्लेक्स ध्यान रखना आपको, है ना। N A two Z N C N four बनता है, यहाँ N A two Z N C N four. इसमें आपसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूसिंग एजेंट पूछ लेंगे। जैसे अगर ऑक्सीडेशन नंबर में लिखूं तो बाकी आप बता सकते हो कैसे। यहाँ गोल्ड क्या है, प्लस वन है, यहाँ जीरो है, यहाँ जीरो है, और जेड एन क्या है, प्लस टू, वही एक्स मान के निकाला मैंने। तो जेड एन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब जेड एन क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट हो गया यहाँ पर। सेम टू सेम यहाँ भी वही कहानी है, सिल्वर प्लस वन में था, जेड एन जीरो था, यहाँ जेड एन प्लस टू और सिल्वर जीरो में आ गया, तो यहाँ भी ये क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। तो मेन कहानी क्या है, सिंपल इसमें ध्यान रखना, MacArthur forest cyanide process silver और गोल्ड के लिए हम यूज करते हैं, और कॉम्प्लेक्सेस क्या-क्या होते हैं, ठीक है, बस इतना ध्यान रखना आपको इसमें। नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, अगली metallurgy हमारी एल्यूमिनियम की। बहुत ध्यान से देखना, एल्यूमिनियम फ्रॉम बॉक्साइट हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, और बॉक्साइट क्या होता है, hydrated A L two O three होता है, ठीक है, जिसको अपन इस फॉर्मूले से रिप्रेजेंट करते हैं, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, तो इसको ध्यान रखना। बाकी बॉक्साइट को हम L two O three dot two H two O भी लिखते हैं, ये भी ध्यान रखना। तो होता क्या है, सबसे पहला काम आप जानते हो क्या करना है, पल्वराइजेशन करना है। पल्वराइजेशन में क्या होता है, क्रशिंग ग्राइंडिंग। उसके बाद सेकंड नंबर पर आप क्या करते हो, leaching. और leaching करने के लिए मैंने आपको ये बता रखा है, leaching में याद करो, अभी पीछे ही बताया था मैंने leaching में आपको, A L two O three रहता है hydrated, S I O two रहता है, F E two O three रहता है, टी आई ओ टू रहता है। फिर F E two O three और टी आई ओ टू क्या होते हैं, वो इंसॉल्युबल होते हैं। एस आई ओ टू और A L two O three soluble होते हैं, एन ए ओ एच मिलाते थे अपन उसको, ठीक है। तो वो पूरी प्रोसेस आपको पता है। अब उसमें से मैं A L two O three वाली रिएक्शन आपको फिर से लिख देता हूं एक बार। उस प्रोसेस को हम बोलते हैं बेयर्स प्रोसेस, ठीक है, ध्यान से देखो जरा, बेयर्स प्रोसेस, बेयर्स प्रोसेस इसका नाम है leaching का। तो बेयर्स प्रोसेस में क्या करते हैं, एन ए ओ एच को यूज करते हैं। तो जो अपने पास A L two O three होता था, ठीक है, A L two O three की रिएक्शन एन ए ओ एच के साथ होगी, तो हम इसमें बनाया करते थे एक्सेस एन ए ओ एच लेते थे यहां पर, है ना, तो एक्सेस एन ए ओ एच लेते थे तो बनता था N A A L O H four, याद करो यही बनाते थे अपन, N A A L O H four. और N A A L O H four जो बना इसको एसिडिफाई कर लो तो ये बना देगा A L O H whole thrice, और इसको कर दो हीट तो ये क्या बना देगा आपका A L two O three. तो आपको ए एल टू थ्री हो गया। ये, ये जो ए एल टू थ्री मिला ये क्या है, free from impurities of S I O two, F E two O three and T I O two. Upon direct bauxite को हीट नहीं कर सकते। जैसे बॉक्साइट का अगर अपन फॉर्मूला लिखें तो मैं इसको बोल सकता हूं A L two O three dot two H two O, तो डायरेक्ट अपन इसको हीट करके वाटर निकाल देंगे तो इंप्योरिटी थोड़ी हटी आपकी। जो एन ए ओ एच डालने का मतलब ही यही है कि आपने क्या करा, इंप्योरिटीज को रिमूव कर दिया, फिर आप ए एल टू ओ थ्री को रिकवर कर रहे हो वापस। एक रिएक्शन और लिखी थी मैंने यहां पर, N A L O H whole four को सी ओ टू के साथ ट्रीट कर दो तो भी आप A L two O three dot X H two बना लेते थे और इसको 1473 पर हीट करके यहाँ पहुँच सकते हो, तो वो भी रिएक्शन है, ठीक है, वो भी आप ले सकते हो, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इन रिएक्शन को अगर लोगे तो इसको बेयर्स प्रोसेस हम बोलते हैं। अगर यहाँ एक्सेस में यूज नहीं किया आपने ये, तो ये ना बन के अगर एक्सेस नहीं लेते हो, एक्सेस अगर नहीं लेते हो तो ये बनाता है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, और इसकी फर्दर हीटिंग करके आप ए एल टू थ्री बना सकते हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, पॉसिबल रिएक्शन हम लिख रहे हैं। तो ये वाली बात हो गई किसकी, leaching की, मतलब अल्टीमेटली आपको क्या मिल गया, ए एल टू ओ थ्री मिल गया। अब ये जो ए एल टू ओ थ्री मिला, इसको, इससे हम ए एल को आइसोलेट करते हैं, एल्यूमिनियम को आइसोलेट करते हैं, 99% तक प्योर एल्यूमिनियम यहां पर मिल जाता है आपको। और उस आइसोलेशन का जो प्रोसेस का नाम है, थर्ड नंबर पे मैं लिख रहा हूं, या leaching में, चलो ठीक है थर्ड नंबर लिख देते हैं, थर्ड नंबर पे मैं लिख रहा हूं Hall Heroult process, Hall Heroult's process. Hall Heroult process जो होती है वो एक तरीके से इलेक्ट्रोलिटिक मेथड है एल्यूमिनियम एक्सट्रैक्ट करने का ए एल टू ओ थ्री से। मैं डायग्राम अच्छे से बना देता हूं तो आपको बढ़िया से समझ में भी आ जाएगा, बहुत ध्यान से देखना जरा। हॉल हेराउल्ट प्रोसेस में अगर मैं बात करूं तो एक है मेरे पास कंटेनर, स्टील का कंटेनर होता है ये, ठीक है, किसका कंटेनर है ये, स्टील का कंटेनर है। और ये जो स्टील का कंटेनर है ये खुद एक इलेक्ट्रोड की तरह काम कर रहा है, तो इसको हम क्या बोल रहे हैं, कैथोड, ठीक है, ये हो गया कैथोड की तरह काम कर रहा है। और इसमें जो ग्रेफाइट है उसकी रॉड लगी होती है, ग्रेफाइट की रॉड लगी होती है, और वो किसकी तरह काम करती है, ग्रेफाइट की रॉड एनोड की तरह काम करती है। किसकी तरह, एनोड की तरह। तो यहां पर मैं रॉड लगा देता हूं, ठीक है, तो यहां पर मैंने क्या करा, रॉड लगा दी। किसकी रॉड है ये, ग्रेफाइट की रॉड है। ये किसकी तरह काम करेंगी, कंटेनर कैथोड की तरह काम कर रहा है, तो ग्रेफाइट की रॉड किसकी तरह काम करेंगी, एनोड की तरह काम करेंगी, है ना। तो ये एनोड की तरह काम कर रही है। तो ये हो गया आपका क्या, ये एक्चुअल में ये जुड़ी होती है यहां पर, कॉपर का एक इस तरीके से स्टैम्प लगा हुआ है ये, ठीक है, इससे जुड़ी हुई है कॉपर का। और ये जो रॉड है ये किसकी तरह काम कर रही है, ये काम कर रही है किसकी तरह, एनोड की तरह, ठीक है। यहां पर एक आउटलेट है, यहां से क्या मिलता है आपको, मॉल्टन एल्यूमिनियम, मॉल्टन एल्यूमिनियम मिलता है, ठीक है। और ये जो रॉड है ये किसकी है, ग्रेफाइट की। अब होता क्या है यहां पर, अपने पास इसमें सॉल्यूशन होता है, क्या होता है, सॉल्यूशन, किसका, ए एल टू ओ थ्री का, और इलेक्ट्रोलाइट होता है कुछ, देखो तो ए एल टू ओ थ्री का ये मॉल्टन A L two O three का सॉल्यूशन एक तरीके से है, और मॉल्टन A L two O three के साथ क्या क्या है, इलेक्ट्रोलाइट भी है। तो इसमें क्या है, ए एल टू ओ थ्री, कैसा, मॉल्टन स्टेट में, Plus N A three A L F six, इसका नाम है क्रायोलाइट, ये होता है, और प्लस सी एफ टू, इसको बोलते हैं फ्लोरस्पार, तो ये भी होता है। इसका काम क्या होता है? मेल्टिंग पॉइंट को कम करने के लिए और कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए ये हम इलेक्ट्रोलाइट यूज करते हैं, ठीक। अब मेन कहानी है रिएक्शन क्या होती है। तो एट कैथोड, सबसे पहले एट कैथोड, कैथोड पर क्या रिएक्शन होती है? जो एल्यूमिनियम प्लस थ्री है वो कन्वर्ट होता है किसमें? एल्यूमिनियम में, ठीक है। और ये क्या है आपका 99% तक प्योर जो यहां से निकल रहा है ये होता है। बाकी और purification करवाते हैं आगे, 99.99% तक भी प्योर कर सकते हो, वो अभी मैं करवाऊंगा। ये कैथोड हो गया। एट एनोड क्या रिएक्शन होगी? एट एनोड, एनोड किसके बने हैं? ये कार्बन के बने हैं। अब ये जो एक्चुअल में होता क्या है, जो O two minus है, O two minus वो कन्वर्ट होता है किसमें? O two में, और वो कार्बन से रिएक्शन करके CO और CO2 टाइप की गैसेस निकाल देता है, ठीक है। तो कैथोड पर कौन सी रिएक्शन होती है? एल्यूमिनियम प्लस थ्री एल्यूमिनियम में कन्वर्ट होता है, और ऑक्साइड आयन एनोड पर क्या करता है? O2 बनाता है, और वो ये कार्बन की रॉड है, ये जो रॉड है ये किसकी है? कार्बन या ग्रेफाइट की है। इसका मतलब ये रिएक्ट करेंगी किसके साथ? O2 के साथ, CO और CO2 गैसेस यहाँ पर रिलीज होंगी, ठीक है। अब मेन मैं एक पॉइंट लिख रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट, इनका यूज क्यों करते हैं? इलेक्ट्रोलाइट का यूज करते हैं to decrease, to decrease melting point and to increase conductivity. ये बहुत ध्यान से याद रखना, टू इंक्रीज कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए और मेल्टिंग पॉइंट को कम करने के लिए इलेक्ट्रोलाइट का यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये ओवरऑल प्रोसेस अभी तक यहां हो गई, नोट करो इसको, फिर अपन इसको 99.99% तक प्योर करते हैं। हुप्स प्रोसेस से purification होता है इसका, ठीक है। ये नोट कर लो, फिर मैं बताता हूं आपको हुप्स प्रोसेस। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां तो हमें पता चल गया कि 99% तक प्योर है। अगर purification और करना है, 99.99% तक प्योर करना है, तो हुप्स प्रोसेस होती है। एक्चुअल में हुप्स प्रोसेस क्या है इसके बारे में पॉइंट लिखेंगे। It is a three layer process, three layer process, तीन लेयर इसमें होती हैं। मैं डायग्राम से समझा देता हूं, क्लियर समझ में आ जाएगा। एक्चुअल में हम उसको ऐसे दिखाते हैं, अपने पास क्या है, तीन लेयर हैं, और तीन लेयर जो होती हैं उनकी डेंसिटी अलग-अलग होती है। एक लेयर, ठीक है, ये दूसरी लेयर और ये तीसरी लेयर। तो जो तीन लेयर है उनकी डेंसिटीज क्या है, अलग-अलग है। तो अलग-अलग डेंसिटी की ये लेयर हम बोलते हैं इनको, ठीक है। अब जो यहां पर नीचे जो होता है वो होता है इंप्योर एल्यूमिनियम। यहां क्या होता है, इंप्योर एल्यूमिनियम, ठीक है। फिर भी ये 99% तक प्योर होता है, ठीक है। और यहां जो होता है वो है प्योर एल्यूमिनियम, प्योर एल्यूमिनियम, ये 99% और ये nine nine percent. और बीच में होता है इलेक्ट्रोलाइट, बीच में क्या है हमारे पास, इलेक्ट्रोलाइट। और इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है यहां पर, N A three A L F six और सी एफ टू या बी एफ टू ले सकते हो आप यहां पे, ठीक है, तो वो मैं लिख देता हूं। और तीनों लेयर की, ये मैं बोल रहा हूं टॉप लेयर, ठीक है, ये मिडिल लेयर और ये बॉटम लेयर, ठीक है, टॉप लेयर, मिडिल लेयर और बॉटम लेयर, ठीक है। तो यहां मैं लिख भी देता हूं कि all three layers have different densities, तो इनकी डेंसिटी क्या होती है, अलग-अलग होती है। मतलब इंप्योर एल्यूमिनियम क्या होता है, कन्वर्ट होता है किसमें, ए एल प्लस थ्री में, मिडिल लेयर में जाता है और मिडिल लेयर से ये टॉप लेयर में प्योर एल्यूमिनियम आ जाता है, बाकी इंप्योरिटीज पीछे रह जाती हैं। तो इस तरीके से होता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिटेल में तो हुप्स प्रोसेस नहीं है अपने सिलेबस में, बस ये समझना है कि लेयर कैसे अपन डिसाइड करते हैं कौन सी लेयर क्या है, नीचे इंप्योर है, ऊपर प्योर है, बीच में इलेक्ट्रोलाइट है, क्या इलेक्ट्रोलाइट होता है, और तीनों लेयर की डेंसिटी सेम होती है कि अलग होती है, तो ये अलग अलग होती है, ठीक है। तो इतना सब था एल्यूमिनियम की metallurgy में, इसको नोट करो, फिर अपन आयरन की metallurgy पे चलते हैं, लिख लो इसे। आगे बढ़ते हैं अपनी अगली metallurgy है आयरन की, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, किससे करते हैं ये, हेमेटाइट से एफई का एक्सट्रैक्शन करते हैं। आपको प्रोसेस तो पता है, number one process is pulverisation. Pulverisation मतलब क्रशिंग ग्राइंडिंग करना है। उसके बाद सेकंड प्रोसेस है concentration by gravityseparation method. Gravityseparation method, gravityseparation method oxide ore के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई कॉन्सेंट्रेशन वाली मेथड। अब हम क्या करते हैं, blastfurnace से एफई को आइसोलेट करते हैं F E two O three से। करते क्या है यहां पर, ध्यान से देखना जरा, ये blastfurnace बना रखा है मैंने, ठीक है। अब इस blastfurnace में क्या होता है, अलग-अलग टेम्परेचर जोन होते हैं। जैसे अगर मैं पूरा का पूरा डायग्राम एक बार फिल कर देता हूं, क्या क्या है बताता जा रहा हूं आपको। ऊपर से यहां पर ore मिलाई जाती है, क्या मिलाई जाती है, जो भी पाउडर्ड ore है उसको मिलाया जाता है यहां पर। तो यहां पर क्या होता है आपका पाउडर्ड ore प्लस साथ में लाइमस्टोन मिलाते हैं सी एस यू थ्री और प्लस कोक मिलाते हैं। पाउडर्ड और लाइमस्टोन और कोक मिलाया जाता है ऊपर से, ठीक है। तो ये कहां आ रहा है, इधर नीचे की तरफ आता जा रहा है ये। अब यहां पर क्या होता है, डिफरेंट टेम्परेचर जोन होते हैं, ठीक। यहां पर टेम्परेचर जोन में कैसे कैसे लिख रहा हूं, 570 केल्विन, ठीक है, 1070 केल्विन, 1270 केल्विन, 1570 केल्विन और 2170 केल्विन। मतलब टेम्परेचर ऊपर से नीचे की तरफ बढ़ रहा है। ऊपर लोअर टेम्परेचर जोन है, वो नीचे हायर टेम्परेचर जोन है, बीच में मिडिल टेम्परेचर जोन है। जो यहां से ये जो दिख रहे हैं आपको यहां, इधर से ब्लास्ट ऑफ एयर दिया जाता है, क्या बोलते हैं इसको, ब्लास्ट ऑफ एयर, मतलब ओ टू पास कराते हैं। और यहां से एग्जॉस्ट गैसेस निकलती है जैसे सी ओ टू और सी ओ टाइप की, ठीक। और यहाँ ये जो दो चीजें दिख रही हैं आपको, इसमें जो ऊपर होता है ये स्लैग होता है और नीचे होता है आपका इम्प्योर आयरन, इम्प्योर एफई। तो जो यहाँ से इम्प्योर एफई निकलता है उसका नाम है पिग आयरन। अभी मैं रिएक्शन आपको बताऊँगा। और यहाँ से स्लैग को, स्लैग के लिए आउटलेट है तो यहाँ से स्लैग निकल जाता है। अब ध्यान से सुनो जरा, अलग-अलग टेम्परेचर जोन में अलग-अलग रिएक्शन होती है। रिएक्शन मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है। तो इनकी रिएक्शंस क्या-क्या होती हैं, थर्ड नंबर पे मैं रिएक्शंस लिख रहा हूँ। क्या-क्या रिएक्शंस है यहाँ पर। First part number one, low temperature zone, low temperature zone, low temperature zone को मैं बोल रहा हूँ 500 से 800 केल्विन के बीच का, ठीक है। लो टेम्परेचर जोन में क्या होता है, जो F E two O three है उसकी रिएक्शन होती है सीओ के साथ, तो ये बनाता है F E three O four plus C O two. मतलब सीओ क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है यहां पर, ध्यान रखना, डायरेक्ट पूछ सकते हैं क्वेश्चन। आयरन की metallurgy में रिड्यूसिंग एजेंट सीओ यूज करते हैं। तो एफ ई को ऑक्सीडाइज कर दिया और सी, अ, एफ ई को रिड्यूस कर दिया और कार्बन क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया। मतलब ये रिड्यूसिंग एजेंट है, F E two O three में से एफ ई को रिड्यूस कर दिया। ऑक्सीडेशन नंबर निकाल के चेक कर सकते हो, यहाँ प्लस थ्री और यहाँ एट बाई थ्री। अब यहाँ पर फर्दर सीओ के साथ रिएक्शन होती तो ये देता है आपको F E plus C O two, ठीक है, और एफ ई नीचे की तरफ आता जाता है। एक और पैरेलली इसमें रिएक्शन चलती है क्या, F E two O three C O के साथ रिएक्शन करके एक पॉसिबल प्रोडक्ट ये होता है कि एफ ई ओ बना ले, ऐसा भी पॉसिबल है कि एफ ई ओ बना ले। ये लो टेम्परेचर जोन की बातें हो गई। अब चलते हैं सेकंड नंबर पे, मीडियम टेम्परेचर जोन या मिडिल जोन, ठीक है, मीडियम टेम्परेचर जोन। और मीडियम टेम्परेचर जोन हम किसको क्लासीफाई कर रहे हैं, 900 से 1500 केल्विन के बीच में। अब 900 से 1500 केल्विन के बीच में क्या होता है, यहाँ कार्बन की रिएक्शन होती CO2 के साथ, तो ये बनाता है सीओ, और जो FeO यहाँ बना था ये इस जोन में रिएक्शन करता है, FeO की रिएक्शन CO के साथ होती तो ये बनाता है Fe plus CO2, ठीक, और CO2 ऊपर उड़ के बाहर निकल जाएगी। यहां पर एक रिएक्शन और होती है, क्या होती है यहां पर, CaCO3 जो होता है, लाइमस्टोन जो आपने मिलाया था यहां पर, ठीक है, लाइमस्टोन भी ब्रेक होता है, और CaCO3 break होता है किसमें, CaO प्लस CO2 में, ठीक। तो यहां पर CaCO3 को क्यों मिलाया गया, इसके दो काम हैं। इस metallurgy में, आयरन की metallurgy में SiO2 नाम की इंप्योरिटी होती है, तो SiO2 इंप्योरिटी को दूर करने के लिए CaCO3 जो CO बना रहा है ये रिएक्शन करेगा, ठीक है, और जो CaO रिएक्शन करेगा SiO2 से तो वो CaSiO3 बनाएगा, और जो दूसरा बन रहा है CO2 वो यहां पर यूज होकर आपको रिड्यूसिंग एजेंट कार्बन मोनोऑक्साइड दे रहा है। इसके आगे की रिएक्शन मैं इधर लिख देता हूं, ध्यान से देखना जरा। इसकी इसकी हीटिंग हुई, ये बना और ये बना। अब ये जो CaO है सीओ क्या करेगा, SiO2 के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, CaSiO3। इसको बोलते हैं स्लैग। और स्लैग लाइटर होता है किससे, ore से। तो स्लैग ऊपर रहता है और नीचे रहती है, तो स्लैग को ore से सेपरेट आउट कर सकते हो आप। ये स्लैग है और SiO2 इसमें इंप्योरिटी है, बहुत ध्यान से देखना। और सीओ क्या है यहां पर, basic flux, basic flux. Copper की metallurgy में, कॉपर की metallurgy में स्लैग होता था FeSiO3, ध्यान से सुन लो, कॉपर की metallurgy में स्लैग होता था FeSiO3 और वहां FeO basic impurity थी और SiO2 acidic flux था। यहां क्या है, ये एसिडिक इंप्योरिटी है और CO basic flux है, CaSiO3 बनता है। ये स्लैग ध्यान रखना किस metallurgy में कौन सा होता है, ठीक। तो क्या कहानी होगी, मीडियम में C प्लस ओ टू की रिएक्शन हुई, CO बना, FeO की एक रिएक्शन और होती है CO के साथ, तो Fe प्लस CO2 बना, Fe नीचे की तरफ आता जाएगा, इंप्योर है। और ये भी ब्रेक होता है लाइमस्टोन, ये क्या देता है, CaO प्लस CO2, दोनों का ही काम है। CO2 तो यूज हो रही है कार्बन मोनोऑक्साइड बनाने में और CO इस इंप्योरिटी को हटाने में, तो स्लैग बन गया ये। ये तो हो गई बात लोअर टेम्परेचर जोन और मीडियम। एक हाई टेम्परेचर जोन की भी रिएक्शन होती है थर्ड नंबर पे। In high temperature zone, high temperature zone approximately आप 2070 के आसपास मान सकते हो इसको, है ना। यहां क्या होता है, C प्लस ओ टू इसकी रिएक्शन होती है और ये देता है CO2। जो आपको CO2 मिल रही थी ना यहां ऊपर, एक्चुअल में C प्लस ओ टू CO2 यहां बन रही है इस जगह। अब ये CO2 बनी तो ऊपर गई, जैसे ही वो ऊपर आई तो यहां पर रिएक्शन हो गई है, ठीक है। और इसने क्या बना दिया, CO, CO के ऊपर गया CO, तो CO ने फर्दर रिएक्शन करने लगा यहाँ पे। तो मतलब ये कहानी होती है, नीचे C प्लस ओ टू सी ओ टू, ऊपर जाएगा सी ओ टू यूज हो जाएगा और सी ओ टू सी ओ बनाएगा तो वो ऊपर जाके फिर से यूज हो जाएगा, ऐसा होता है। तो समझ गए बात को क्या होता है, फिर से एक बार डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूं, देख लो। तीन टेम्परेचर जोन हमने डिस्क्राइब किए, low temperature zone, medium temperature zone और हाई टेम्परेचर जोन। 500-800 के आसपास लो मानते हैं, 900-1500 के आसपास मीडियम मानते हैं और 2100-2000 के आसपास आप बोलो तो हाई मानते हैं। हाई में ये रिएक्शन होती है, मीडियम में ये रिएक्शन होती है और लो में ये रिएक्शन होती है। यहां से एग्जॉस्ट गैसेस निकल रही है, यहां से ब्लास्ट ऑफ एयर O2 डाल रहे हैं अपन। ये स्लैग का आउटलेट है, ये इंप्योर आयरन का, पिग आयरन का, ठीक है। पिग आयरन में हम बोलते हैं 4% तक कार्बन होता है इसमें, कितना, 4% तक कार्बन है, और ये मोस्ट इंप्योर फॉर्म है, ठीक है। ये क्या है, मोस्ट इंप्योर है, ये most impure form of iron, impure, ठीक है। 4% तक इसमें कार्बन रहता है। तो ये कहानी हो गई इसमें, ठीक है। और ऊपर से क्या मिला रहे थे हम, ore plus C S U three limestone plus coke मिलाते हैं। और जो आपकी पाउडर्ड ore है वो C S U three limestone और कोक मिलाया जाता है। समझ गए बात को, ये कहानी। अब सुनो आगे की कहानी। जो यहां पर पिग आयरन निकला उसको और प्यूरिफाई करा सकते हो, मतलब उसका एक दो फॉर्म और प्योर वाले फॉर्म होते हैं, तो वो मैं कहां लिख देता हूं, वो मैं एक काम करो इसको नोट कर लो, फिर मैं अच्छे से यहां लिख देता हूं उसको, ठीक है। इसको नोट कर लो पहले।
अब मैं आपको बताता हूं कि पिग आयरन से आगे के आयरन कैसे बनाते हैं, ध्यान से देखना जरा। पिग आयरन जो होता है उससे हम कास्ट आयरन, और कास्ट आयरन क्या है, इससे थोड़ा सा प्योर है। यहां बोलते हैं चार परसेंट कार्बन और यहां बोलते हैं अपन तीन परसेंट कार्बन होता है, ठीक है। और पिग आयरन में कुछ इंप्योरिटीज और होती हैं, जैसे phosphorus, sulphur, silicon, M N, E T C, इस टाइप की, ठीक है। इस तरीके से याद कर लेना, पंकज सिजेरिया सर का मन ऐसे ही है, और क्या। तो ये जो इंप्योरिटीज हैं ये कैसे होती हैं, ये जो इंप्योरिटीज होती है ना इनको ऑक्सीडाइज करके अलग निकाला जाता है। फास्फोरस ऑक्सीडाइज हो जाएगा पी फोर ओ टेन में, सल्फर एस ओ टू में, सिलिका एस आई ओ टू में, एस आई, जो सिलिकॉन है एस आई ओ टू में, सिलिका में, और एम एन हो जाएगा एम एन ओ में, ठीक है। तो ये ऑक्सीडेशन इनका हो जाएगा। और पिग आयरन से कास्ट आयरन कैसे बनाते हैं, स्क्रैप आयरन का यूज करते हैं और कोक का यूज करते हैं, ठीक है। और हॉट एयर ब्लास्ट देते हैं यहाँ पे, हॉट एयर ब्लास्ट मतलब ओ टू के साथ हीट करा देते हैं एक तरीके से, तो बन जाता है क्या, कास्ट आयरन। कास्ट आयरन से भी और प्योर आयरन बनाना है आपको, जिसको बोलते हैं रॉट आयरन। तो रॉट आयरन कैसे बनता है, wrought iron is prepared by, wrought iron is prepared by heating of, heating of cast iron in reverberatory furnace lined with hematite Fe2O3। और यहां पर जो Fe2O3 है वो कोक के साथ रिएक्शन कर लेता है और ये देता है आपको Fe plus CO, ठीक है, ये बना लेता है, ध्यान रखना रिएक्शन। तो होता क्या है, रॉट आयरन में अपन क्या करते हैं, हीटिंग कराते हैं एक तरीके से, क्या ऑक्सीडाइज करा रहे हैं, इंप्योरिटीज को अलग कर दे रहे हैं, बस ये है। और ये रिएक्शन ध्यान रखना है इसमें, ठीक। तो इतना ही अपने को metallurgy कवर करनी थी। जितनी भी एलिमेंट की मैंने metallurgy कराई वो मोस्ट इंपॉर्टेंट metallurgy है, उतना तो आपको करना ही है क्योंकि वो सारी की सारी एनसीईआरटी में है। इसके अलावा आपकी इच्छा है कि थोड़ी और कवर करी जाए तो फिर से मैं बोल रहा हूँ, एप्लीकेशन में जाकर डाउनलोड कर लो metallurgy का पूरा का पूरा जो अपने नोट्स हैं, वहाँ से आप और भी देख सकते हो, लेड की, टिन की, एमजी की, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। तो इतना metallurgy में हो गया। अब इसके बाद एक टॉपिक और बचता है, purification मेथड्स, ठीक है। तो कुछ purification मेथड होते हैं, उसको भी फटाफट से कवर कर लेते हैं, पहले इसको नोट कर लो। चलो तो आगे बढ़ते हैं, purification पर चलते हैं, लास्ट टॉपिक है, फटाफट से कंप्लीट करते हैं इसको। डिस्टिलेशन प्रोसेस क्या होती है और ये किस लिए यूज करते हैं, for low boiling, for low boiling metals, इसके लिए अपन यूज करते हैं, लाइक Zn and mercury, जिनका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। क्या करते हैं प्रोसेस में वो समझ लो। Impure metal, impure metal is evaporated, is evaporated to obtain, to obtain pure metal as distillate. मतलब एक तरीके से आप ये मान लो कि जो लो बॉइलिंग है, मतलब बॉइलिंग पॉइंट इनका कम है, तो इनके वेपर जल्दी बन जाएँगे, आसानी से बन जाएँगे, और वो जो वेपर बनेंगे उसको सेपरेट आउट करके अपन इंप्योरिटी से उसको अलग कर सकते हैं। सीधी सी कहानी है, है ना। सेकंड प्रोसेस है लिक्वेशन। लिक्वेशन, लिक्वेशन किस लिए यूज करते हैं? For, for low melting metals like tin. इसके purification के लिए हम क्या करते हैं? लिक्वेशन यूज करते हैं। क्या करते हैं इस इस मेथड में, लिक्वेशन वाली प्रोसेस में हम एक्चुअल में करते क्या हैं? Impure metal, impure metal can be made to flow on sloping surface, surface. By this way metal is separated by impurities. Metal को इंप्योरिटी से सेपरेट कर लेते हैं। जैसे अगर और आसानी से समझाऊं मैं आपको तो देखो सीधी सी बात है, ये अपने पास ऐसी एक स्लोपिंग सरफेस मान लेते हैं सपोज, ठीक है। अपन ने यहां से इंप्योर मेटल को डाला तो जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम है वो जल्दी मेल्ट हो जाएगा, और जो मेटल है वो जल्दी मेल्ट हो जाते हैं। इंप्योरिटीज का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, ठीक है, तो जो कम मेल्टिंग पॉइंट है तो वो जल्दी मेल्ट हो जाएगा, इसका मतलब वो नीचे की तरफ आ जाएगा और इंप्योरिटीज ऊपर रहेंगी, जिससे हम उसको सेपरेट आउट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से होता है ये। आगे बढ़ते हैं तीसरे नंबर पर। थर्ड नंबर पर है electrolytic refining. Electrolytic refining, electrolytic refining में क्या होता है, जो अपने पास मेटल है उसका इलेक्ट्रोलिसिस कराते हैं। क्या होता है रिएक्शन आपको पता है क्योंकि बहुत बार पढ़ चुके हैं हम इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। एट एनोड क्या होता है, इंप्योर मेटल, इंप्योर मेटल ये कन्वर्ट होता है मेटल आयन में, ठीक है। तो मैंने एन प्लस मान लिया, मतलब एन इलेक्ट्रॉन निकल गए, ये एनोड पर रिएक्शन है। और कैथोड पर क्या होगा, एट कैथोड जो रिएक्शन होगी उसमें क्या होगा, एम एन पॉजिटिव, ये इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बना लेगा, मेटल, जो कि क्या होगा, प्योर होगा, ठीक है। और एनोड मड में इंप्योरिटीज आ जाती हैं, जैसे कॉपर में हमने लिखी थी इंप्योरिटीज, याद करो, एंटीमनी, टेलुरियम, सेलेनियम वगैरह, सिल्वर, गोल्ड, प्लेटिनम, ये सब कहाँ होती है, एनोड मड में होती है, कॉपर की metallurgy में, ठीक है। और जेड एन को भी इस तरीके से अपन प्यूरिफाई कर सकते हैं। फोर्थ है यहां पर zone refining, zone refining, zone refining क्या होता है, ये किस लिए यूज करते हैं, for semiconductor, semiconductor and metals of high purity, and metals of high purity, इसके लिए अपन यूज करते हैं। लाइक, लाइक सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, बोरोन हो गया, ईटीसी, ठीक है, इस टाइप के, ठीक है। क्या होता है इसमें उसको अपन डायग्राम से समझेंगे तो ज्यादा क्लियर आपको समझ में आएगा, ठीक है, ध्यान से देखना, बना देता हूं डायग्राम आपके लिए अच्छे से। होता क्या है इसमें, एक तरीके से कंटेनर है, कैसा है ध्यान से देखो, ऐसा लगा दिया मैंने, ये हो गया अपने पास क्या, एक कंटेनर, और इसमें अपन ने moving coil heater, induction heater लगा रखा है यहां पे, ठीक है। तो ये कॉइल है उसकी हीटर की, इंडक्शन हीटर बोलते हैं अपन इसको, है ना, इंडक्शन हीटर मतलब एक तरीके से अपन हीट कर रहे हैं। क्या होता है, जो मेटल की रॉड है, मेटल की जो रॉड है वो ये इनर्ट एटमॉस्फेयर के अंदर रखी हुई है। मेटल की जो रॉड है वो मैंने कहां रख दी, इनर्ट एटमॉस्फेयर में। और यहां पर जो प्रिंसिपल है वो क्या होता है कि जो इंप्योरिटीज हैं वो मेल्ट में या मॉल्टन स्टेट में मोर सॉल्युबल होती कंपेरिजन टू सॉलिड स्टेट। तो होता क्या है, जो इंप्योरिटीज हैं, जैसे ये इंप्योरिटीज हैं ये मेल्ट हो गई यहां पर, ठीक है, मॉल्टन स्टेट में आ गई। तो अब क्या होगा, जैसे ये आगे की तरफ माइग्रेट करेगा तो ये इंप्योरिटीज पीछे की तरफ इकट्ठी हो जाएंगी। ये इंडक्शन हीटर क्या करेगा, इसको हीट करेगा तो वो मेल्ट बन जाएगा। तो वो जो इंप्योरिटी है वो एक एंड की तरफ इकट्ठी हो जाएंगी, जिसको हम कट कर लेंगे और उसको अलग कर देंगे इंप्योरिटीज को मेटल से या सेमीकंडक्टर से, है ना। दोबारा यही प्रोसेस करोगे, इस तरीके से आप इंप्योरिटीज दूर कर सकते हो। क्या प्रिंसिपल है यहां लिख देता हूं मैं, it is based on, it is based on the principle, principle that impurities, impurities are more soluble in melt मतलब molten state than in solid state, ठीक है। तो ये कहानी होती है जोन रिफाइनिंग की। समझ गए बात को, नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं वेपर फेस रिफाइनिंग पर। लास्ट है अपना पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से लिखना, बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये purification में। दो प्रोसेस होती है, number one is Mond's process, Mond's process, Pond's नहीं मॉन्ड्स प्रोसेस, ठीक है। ये किसके लिए होती है? फॉर purification ऑफ निकल। तो जो इंप्योर निकल, एक्चुअल में होता क्या है वेपर फेस रिफाइनिंग में, हम क्या करते हैं वोलेटाइल कंपाउंड बनाते हैं और उसको फिर डिकम्पोज करा लेते हैं, सीधी सी कहानी है। तो निकेल जो इंप्योर फॉर्म में रहता है उसकी रिएक्शन कराते हैं सीओ के साथ, कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, 330 से 350 केल्विन के बीच। तो ये बनाता है tetra carbonyl nickel N I C O four compound, और इसको डिकम्पोज करा लेते हैं 450 से 470 केल्विन पर टूट जाता है ये, और ये निकल देता है और सीओ निकाल देता है, और ये क्या होता है प्योर। तो होता क्या है, निकल को हमने एक वोलेटाइल कंपाउंड में कन्वर्ट किया और उसको डिकम्पोज करा लिया, तो जो इंप्योरिटी है वो पीछे छूट गई, सीधी सी कहानी है। इसी तरीके से सेकंड नंबर पर है वैन अर्कल प्रोसेस, बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। Van Arkel process for, for titanium and zirconium, ठीक है, titanium and Z R, zirconium के लिए यूज करते हैं वैन अर्कल प्रोसेस। इसमें ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की जो इंप्योरिटीज होती हैं उसको दूर किया जाता है, ठीक। तो एक रिएक्शन लिख रहा हूं, जेड आर की रिएक्शन आई टू के साथ, ठीक है, तो ये वोलेटाइल कोवेलेंट आयोडाइड बनाता है Z R I four, five twenty three kelvin के अप्रॉक्स, और 1800 केल्विन पर ये क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, तो प्योर जेड आर देता है और क्या निकाल देता है, आई टू निकाल देता है। सीधी सी कहानी है। कौन सी इंप्योरिटी दूर होती है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन वाली, ठीक है। तो इस तरीके से अपना चैप्टर खत्म, metallurgy फिनिश, ठीक है। तो अच्छे से वीडियो को देखो, बढ़िया तरीके से तैयारी करो और एनसीईआरटी जरूर पढ़ते रहो। लेकिन metallurgy में थोड़ा सा एनसीईआरटी में मिक्स करके दिया हुआ है, तो मैं तो बोलूँगा एनसीईआरटी की metallurgy भी मत पढ़ना। क्यों? क्योंकि मैंने सारी आपको यहाँ पर पढ़ा रखी है एनसीईआरटी में, अच्छे तरीके से मैंने खुद अरेंज कर दिया है उसको सारी प्रोसेस के थ्रू, ठीक है। अब आपको सिर्फ इतना काम करना है कि एनसीईआरटी में जो एक्सरसाइज वाले क्वेश्चन है, थ्योरी वगैरह मत पढ़ना metallurgy की एनसीईआरटी से, वो मैंने सब करवा दिया है। अब आपको क्वेश्चन करना है, सिर्फ इन चैप्टर एक्सरसाइज करना है, बाहर की एक्सरसाइज करना है जो एंड में रहती है, और एग्जाम्पलर लगाना है, ठीक, सीधी सी कहानी। अब मैं आपको एक इमेज ऐड कर देता हूँ यहाँ पर, कुछ और से याद करके चले जाना, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो कर देना, ठीक है। तो बस मैं लिख देता हूँ, आप ये नोट कर लो। तो यहाँ पर मैंने सारी और लिख दी हैं, ठीक है। एनसीईआरटी में इतनी दे रखी है तो आपको इतनी याद करके जानी है। अब एग्जाम में आपसे क्वेश्चन कैसे पूछ लेंगे, तीन चार और देके पूछ लेंगे, which of the following is sulphide ore, which of the following is carbonate ore, which of the following is the ore of Z N. तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके सामने हो सकते हैं, ठीक है। तो इसको नोट कर लो अच्छे से, बढ़िया तरीके से याद करके जाना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।